नमस्कार साथियों, आप सभी लोग ये क्लासें देख रहे होंगे। ये सभी क्लासें आपकी UPSC और स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और स्टेट PCS बोलते हैं ना, तो आप सभी लोग देखते होंगे कि सिविल सर्विस की तरह हर स्टेट अपने यहाँ स्टेट PCS का एग्जाम करवाता है। mppsc देख लीजिए, uppcs देख लीजिए, बिहार PCS देख लीजिए, छत्तीसगढ़ PCS देख लीजिए, राजस्थान PCS देख लीजिए। और आप में से कई लोगों का ये भी सवाल रहता है, क्या ये क्लासें वनडे एग्जाम के लिए भी, जैसे आप देखते हैं सेंट्रल लेवल पर SSC, Bank, Railway के एग्जाम होते हैं, या फिर आप स्टेट लेवल पर राज्य स्तर पर शिक्षक हो गया, टीचर्स के लिए आप देखिए कांस्टेबल, दरोगा, या आप देखिए पटवारी, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं। तो देखिए एक सीधी सी बात आप लोग याद रखिएगा, इतिहास से आपकी जिस भी परीक्षा में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन सभी परीक्षाओं के लिए ये क्लास महत्वपूर्ण रहेगी। और आप लोग अपनी परीक्षा के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिए, फिर आप लोग क्लासों को देखिए, मुझे नहीं लगता है कि इन क्लासों से बाहर कोई आपका क्वेश्चंस जाएगा, ठीक है। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो इसमें सभी सब्जेक्ट जो प्रीलिम्स में आते हैं, चाहे आप इतिहास देखिए, भूगोल देखिए, फिर चाहे संविधान देखिए, या अर्थव्यवस्था देखिए, या आप देखिए आपका विज्ञान देख लीजिए, सामान्य विज्ञान, तो उन सभी के चैप्टर आप लोगों को चैप्टर बाई चैप्टर इस प्लेलिस्ट सूची में क्लासें मिल जाएंगी, वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। आपने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने आधुनिक भारत के इतिहास में चैप्टर कवर किया था राष्ट्रवादी आंदोलन और गांधी के बारे में, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि 1915 में गांधी जी भारत आ जाते हैं और उनके नेतृत्व में आप देखते हैं आंदोलन चलने शुरू हो जाते हैं। तो उन पर विस्तार से बात की हुई थी। चंपारण आपने देखा होगा, अहमदाबाद मिल मजदूर आपने देखा होगा, खेड़ा देखा होगा आप लोगों ने, या आप देखिए असहयोग आंदोलन, सविनय अयोध्या आंदोलन, इस तरह के तमाम आंदोलन होते हैं। खिलाफत आंदोलन के बारे में भी पढ़ चुके हैं। आज की इस क्लास में हमें भारत में वामपंथी आंदोलन पर विस्तार से चर्चा करनी है और इसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले तो हम लोग वामपंथ का मतलब क्या होता है, वामपंथी होते कौन है, वामपंथी आंदोलन क्या है, इस पर बात करेंगे हम लोग। फिर उसके बाद हम लोग वामपंथियों का मूल्यांकन भी कर लेंगे इसी क्लास में कि आखिर इनके नुकसान क्या रहे, पॉजिटिव पॉइंट, नेगेटिव पॉइंट। आप लोग मुख्य परीक्षा में देखते हैं ना कि आप लोग पॉजिटिव पॉइंट लिखते हैं, नेगेटिव पॉइंट लिखते हैं, नीचे अपना निष्कर्ष लिख देते हैं। तो उसी तरह से हम लोग बात करेंगे।
और इनका वामपंथियों का उद्देश्य क्या था। एक आप देखते हैं भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना होती है, सीपीआई की, उस पर भी बात करेंगे। अभी भी आप देखते हैं पार्टियाँ हैं ना, सीपीआईएम सुने होंगे आप लोग। एम एन रॉय लेनिन विवाद क्या था, इस पर भी बात करेंगे। और इसी समय आप देखेंगे कि मजदूर किसान पार्टियों की स्थापना होती है, तो उन्हें भी जानेंगे। और ट्रेड यूनियनों यूनियनों पर कम्युनिस्टों का क्या प्रभाव पड़ा है उसे भी देखेंगे। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की भी बात कर लेंगे हम लोग, ठीक है, इसके बारे में भी विस्तार से बात करेंगे। और आप देखेंगे कि भारत में जो मजदूर आंदोलन हुए हैं उन पर भी एक ओवरव्यू ले लेंगे। और पूंजी, भारतीय पूंजीपति और राष्ट्रीय आंदोलन, इन इस पर भी बात करेंगे। पूंजीवाद के बारे में भी हम लोग जानेंगे, पूंजीपतियों के बारे में भी हम लोग जानेंगे। साम्राज्यवाद क्या होता है इस पर भी बात कर लेंगे हम लोग, ठीक है। तो इतने सारे टॉपिक आज की इस क्लास में आपको देखने को मिलेगा। बस आपको एक से दो बार क्लास देखनी है और निकल जाना है, ठीक है। सबसे पहले वामपंथी के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो आपको बता दूँ, वामपंथ उस विचारधारा को कहते हैं जो समाज को बदलकर उसमें अधिक आर्थिक और जातीय समानता लाना चाहते हैं। और इस विचारधारा में समाज के उन लोगों के लिए सहानुभूति जतलाई जाती है जो किसी भी कारण से अन्य लोगों की तुलना में पिछड़ गए हैं या शक्तिहीन हो गए हैं। और आप देखेंगे अभी भी हमारे देश में जो वामपंथी दल हैं वो उसी विचारधारा की बात करते हैं, वो समानता की बात करते हैं, आर्थिक समानता की बात करते हैं, सामाजिक समानता की बात करते हैं। और इन्हीं में से आप देखिए कुछ निकलकर नक्सलवादी बन चुके हैं। और अभी भी हमारे देश में आप देखिए नक्सलवादी समस्या बनी हुई है। वो आप देखिए कि गरीबों के मुद्दे उठाते हैं और अपने अपने से आप देखिए उन्हें जोड़ लेते हैं, लेकिन आप देखिए कि वो भी सही नहीं है, तो उस पर भी बात करेंगे हम लोग, ठीक है। तो फ्रांस की क्रांति के दौरान फ्रांस की नेशनल असेंबली में, फ्रांस की क्रांति आप लोग पढ़े होंगे, तो तीन दल अस्तित्व में आए। कितने? तीन दल आप लोग देखने को मिलेंगे। एक तो आपका कंजर्वेटिव, क्या इसमें आप देखेंगे कंजर्वेटिव दल, एक आपका लिबरल दल था और एक आपका रेडिकल दल था। और इनमें आप देखेंगे कंजर्वेटिव दल असेंबली में अध्यक्ष के दाईं ओर बैठते थे और ये राजा और कुलीन वर्ग की ओर समर्थन देते थे अपना, और इन्हें आप लोग दक्षिणपंथी के नाम से भी जानते हैं। अगर लिबरल दल की बात करें तो ये असेंबली के बीच में बैठते थे और ये सरकार के कुछ सरकार में कुछ सीमित सुधार चाहते थे। और रेडिकल दल जो अध्यक्ष के बाईं ओर बैठते थे, राजा की शक्तियों की सीमाबंदी करना चाहते थे और संविधान ग्रहण करके सरकारी व्यवस्था में परिवर्तन चाहते थे। और ये लोग क्या कहलाए? वामपंथी कहलाए।
और एक बार अगर आप लोग फ्रांस देखना चाहें map में तो फ्रांस को देख लीजिए आप लोग। देखिए हमारा प्यारा, हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखें कि ये हमारा प्यारा एशिया आप लोगों को देखने को मिलेगा और इसमें एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है। यहाँ से आप जाएंगे तो आपको फ्रांस देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो इसी की बात हो रही है, फ्रांस क्रांति की। राजनीति की शब्दावली में वाम शब्द का प्रयोग ऐसे दल आंदोलन के लिए किया जाता है जो सरकार और समाज से वंचित व पीड़ित वर्गों के हितों को ध्यान में रखते हुए सामाजिक तथा आर्थिक व्यवस्था में मूलभूत सुधारों के लिए संघर्ष करने की बात करते हैं। अगर भारत में वामपंथ का उदय देखें तो आप देखेंगे बीसवीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में वामपंथ ने संपूर्ण विश्व को प्रभावित किया और इसमें पूंजीवाद को सशक्त चुनौती देते हुए रूसी क्रांति के माध्यम से सोवियत संघ की स्थापना की और जिससे संपूर्ण विश्व के दलित अतिशोषित जनता में एक नई चेतना का संचार हुआ। वामपंथी समाजवादी देशों के लिए तो अभिशाप बना, परंतु भारत जैसे औपनिवेशिक देशों के लिए वरदान सिद्ध हुआ। यहाँ आप लोगों को एक बात हमेशा याद रखनी चाहिए। आप देखिए कि ऐसे कुछ लोग हैं जो पिछड़े हुए हैं, जिनकी बात कोई ना कर रहा हो, अगर आप देखिए उनमें जाकर आप उनके हक की बात करने लगे, उनके अधिकारों की बात करने लगे, तो आप उनमें बड़े सक्रिय हो जाएंगे, लोकप्रिय हो जाएंगे, वो आपसे जुड़ना शुरू कर देंगे। तो वामपंथियों ने यही किया कि हमारे देश में जो पिछड़े हुए लोग थे, जो समानता की बात नहीं करते थे, जो आर्थिक समानता की बात नहीं करते थे, इन लोगों ने उनकी बात की। और यहाँ एक और शब्द की बात हो रही है, पूंजीवाद। तो पूंजीवाद के बारे में आपको बता देता हूं। देखिए, पूंजीवाद सामान्यतः उस आर्थिक प्रणाली या तंत्र को कहते हैं जिसमें उत्पादन के साधन पर निजी स्वामित्व होता है। और जो पूंजीवादी होते हैं वो लोग होते हैं जिनका स्वामित्व उन पर होता है। और पूंजीवाद में आप देखिए जनता की भलाई पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है, इसमें लाभ पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। अब मान लीजिए कि आप कोई कंपनी चला रहे हैं तो आपको फर्क नहीं पड़ेगा कि जनता उससे लुट रही है, क्या हो रही है, जनता पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, आप तो फायदे के लिए काम करेंगे। ठीक है। और एक आप देखेंगे साम्राज्यवादी, यहाँ शब्द का उल्लेख हुआ है। तो साम्राज्यवाद वह दृष्टिकोण है जिसके अनुसार कोई महत्वाकांक्षी राष्ट्र अपनी शक्ति और गौरव को बढ़ाने के लिए अन्य देशों के प्राकृतिक और मानवीय संसाधनों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लेता है। यह हस्तक्षेप राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक या अन्य किसी भी प्रकार का हो सकता है। जैसे आप देखिए हमारा, हमारे ऊपर अंग्रेजों का राज था। भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में वामपंथी आंदोलन के उदय का प्रमुख कारण स्पष्ट है और प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारत में औद्योगिकरण की प्रक्रिया तीव्र हो चुकी थी और 1850 के दशक से प्रारंभ उद्योग 20वीं सदी के तक आते आते अपनी मांगों को, को यूनियनों के माध्यम से रखना शुरू कर चुके थे। और ये यूनियनें वैधानिक तो थी वैधानिक तो नहीं थी, परंतु इनके माध्यम से मजदूरों में सशक्त लामबंदी हो रही थी। और ऐसी अवस्था में प्रथम विश्व युद्ध के बाद उपजी राजनीतिक आर्थिक परिस्थितियों ने इन मजदूरों को वामपंथ की ओर प्रेरित किया और राजनीतिक स्तर पर रूसी क्रांति के कारण उत्पन्न वैचारिक मनोभाव ने इनको प्रेरित किया। वहीं युद्ध के बाद तीव्र मुद्रास्फीति, मुनाफे में कमी की वजह से जो पूंजीपतियों द्वारा की जा रही है, पूंजीपति आप समझ रहे हैं, एक तरह से व्यवसायी आप लोग कह लीजिए इन्हें, व्यापारी, छटनी, बेरोजगारी, उत्पन्न गरीबी एवं नार-, नारकीय जीवन में इन मजदूरों को ब्रिटिश सरकार विरोधी बना दिया। और इन मजदूरों के साथ साथ औपनिवेशिक शोषण से उपजे असंतोष का महत्वपूर्ण शिकार कृषक भी, जो हमारे किसान थे, वो भी इसका शोषण थे। और हालांकि इन पर वामपंथी प्रभाव अशिक्षा व आंचलता के कारण काफी देर से पहुंचा। और शोषित वर्ग के अलावा खिलाफत के मुद्दे पर हिजरत करके मध्य एशिया गए मुस्लिम युवाओं में भी सोवियत संघ की क्रांति के कारण और असहयोग आंदोलन से मोह भंग हुए युवा वर्ग पर भी इन विचारों का प्रभाव तेजी से पड़ा। क्योंकि आप देखते हैं कि असहयोग आंदोलन गांधी जी के द्वारा रोक दिया जाता है, वापस ले लिया जाता है, स्थगित कर दिया जाता है, तो उससे आप देखिए कि चरम पर था उस समय, और इससे लोगों में नाराजगी होती है और लोग गुस्सा हो जाते हैं और आप देखिए वो इस ओर मुड़ जाते हैं। और इन सभी वर्गों ने मिलकर तत्कालिक भारतीय समाज पर वामपंथी लहर का फैलाव किया। और चूंकि ब्रिटिश सरकार वामपंथी समाजवादी प्रसार रोकने के लिए दृढ़ संकल्प थी और इसलिए इन वामपंथियों का कांग्रेस से जुड़कर चलना अनिवार्य हो गया था। लेकिन शीघ्र ही ये वामपंथी विचारधाराओं में भिन्नता के कारण दो भागों में विभाजित हो गए। इनके उद्देश्य एक ही थे, लेकिन विचारधारा अलग हो जाती है। देखिए, जैसे आप देखिए, जो आप देखते हैं गरम दल के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, नरम दल के बारे में सुना होगा। इनका उद्देश्य तो आजादी थी, लेकिन इनकी विचारधारा आप देखेंगे अलग-अलग देखने को मिलेगी। तो इसमें आप देखेंगे एक तो आपका भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, जिसे आप लोग सीपीआई के नाम से जानते हैं, और दूसरा आप देखेंगे कांग्रेस समाजवादी पार्टी के रूप में ये बट जाते हैं। और इनके उद्देश्य तो समान थे, परंतु वैचारिक आधार और उद्देश्य प्राप्ति के साधन में भिन्नता थी। इन वामपंथियों की नजर में ब्रिटिश साम्राज्यवाद ऐसे विश्वव्यापी तथ्य का मूर्त रूप था जो पूंजीवाद का प्रत्यक्ष प्रतिफल था, और ये वामपंथी पूंजीवाद और साम्राज्यवाद को उन्मूलित कर समाजवाद पर आधारित समाज की रचना करना चाहते थे। यानी कि ये पूंजीवाद और साम्राज्यवाद को खत्म करना चाहते थे एक तरह से। और समाजवाद के बारे में अगर हम लोग बात करें, समाजवाद क्या है? आजकल आप देखते हैं कि सत्ता का सामूहिक रूप, रूप होने का सिद्धांत, यानी कि सत्ता पर सभी का हक एक तरह से आप समझ लीजिए। हमारे देश में भी तो आप देखते हैं कि सामाजिक समाजवाद की बात होती है, कई नेता कहते हैं हमारा, हमारी विचारधारा समाजवाद जैसी है, तो उसी की बात हो रही है, ठीक है। और समाजवाद एक आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक सिद्धांत है जो किसी देश के उत्पादन की बात कर लीजिए, उत्पादन के साधनों की सामूहिक या सरकारी नियंत्रण और प्रशासन की वकालत करता है। और उत्पादन के साधनों में कोई भी मशीनरी हो, उपकरण हो, खेत हो, खरे कारखाने हो, प्राकृतिक संसाधन हो, बुनियादी ढांचे शामिल रहता है और जिनका उपयोग लोगों की जरूरतों को सीधे पूरा करने के लिए आवश्यक वस्तुओं के उत्पादन और वितरण में भी किया जाता है। और एक तरह से आप देखिए कि नागरिकों के नागरिकों के एक तरह से नागरिकों का ध्यान रखा जाता है इसमें कि उन्हें फायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है समाजवाद में, ठीक है। और पूंजीवाद में आप देखिए अपना ख्याल रखा जाता है कि हमें फायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर इसके प्रमुख उद्देश्यों को अगर आप लोग देखें तो आप देखें वामपंथियों का प्रमुख उद्देश्य समतावादी समाज की स्थापना करना था और भारतीय जनता को राजनीतिक स्वतंत्रता के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक और स्वतंत्रता दिलाना और स्वतंत्रता के लिए आधार विकसित करना, किसानों मजदूरों को समाहित करना और वर्ग संघर्ष के सिद्धांत को स्वीकार करना, फांसीवाद और साम्राज्यवाद का सभी अर्थों में विरोध करना। हालांकि उद्देश्य तो वामपंथ के दोनों धाराओं के समान थे, परंतु साधनों के स्तर पर दोनों ही धाराओं में वैचारिक भिन्नता स्पष्ट थी। और आप देखेंगे सीपीआई के बारे में अगर हम लोग बात करें तो आप देखिए भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की बात हो रही है, तो लेनिन के नेतृत्व में मार्क्सवादी विचारधारा की सहायता से 7 नवंबर 1917 को रूस में बोल्शेविक क्रांति के फलस्वरूप जारशाही के अंत और प्रथम समाजवादी राज्य की स्थापना और 1919 में तीसरे कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की स्थापना ने भारत और विदेशों में काम कर रहे क्रांतिकारियों व बुद्धिजीवियों को भारत में भी कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना के लिए प्रेरित किया। देखिए अगर हम लोग किसकी बात करें, मार्क्सवाद की बात करें, तो आप लोगों को वाद शब्द का मालूम होना चाहिए, विचारधारा से रहता है इसका मतलब, ठीक है, जैसे गांधीवादी कह देते हैं आप लोग, ठीक है। एम एन रॉय की बात करें तो इनका पूरा नाम याद रखिए मानवेंद्र नाथ रॉय था। क्या? मानवेंद्र नाथ रॉय था। ऐसे व्यक्ति प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने अक्टूबर 1920 में अंतर्राष्ट्रीय साम्यवादी संगठन के अधीन छह साथियों के साथ मिलकर भारत के बाहर ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की। और एम एन रॉय का वास्तविक नाम क्या था? ये आप देखेंगे नरेंद्र नाथ भट्टाचार्य था। और आरंभ जीवन में एक क्रांतिकारी आतंकवादी थे और युगांतर नामक क्रांतिकारी संस्था के सदस्य भी रह चुके थे। और प्रथम विश्व युद्ध के दौरान वे जर्मन हथियारों के माध्यम से भारत में सशक्त क्रांति लाना चाहते थे और अपने क्रांतिकारी दौर में वे अनेक देशों में घूमे और 1916 में सैन फ्रांसिस्को पहुंचे, जहां आप देखेंगे साम्यवादी साहित्य के माध्यम से राष्ट्रवादी से अंतर्राष्ट्रीय साम्यवादी बन गए। और वहां से वे आप देखेंगे मैक्सिको मैक्सिको गए और जहां माइकल माइकेल बोरोडिन के संपर्क से पक्के साम्यवादी बन जाते हैं और मैक्सिको के साम्यवादी दल के संस्थापकों में शामिल हो जाते हैं और 1920 में लेनिन के बुलावे पर वो कॉमिन कॉमिंटर्न के दूसरे अधिवेशन में शामिल होने के लिए मास्को रूस पहुंच जाते हैं। और पहले आप देखिए सोवियत संघ पूरा हिस्सा हुआ करता था, बहुत सारे देश इसमें शामिल थे। अब आप देखते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन हो गया था, रूस अलग हो गया था, बाकी देश अलग हो गए थे। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। एम एन रॉय और लेनिन विवाद की अगर हम लोग बात करें तो जुलाई अगस्त 1920 को मास्को में चल रहे कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की नीतियों का निर्धारण किया जाना था, जहां लेनिन और एम एन रॉय के विचारों में मतभेद उत्पन्न हुआ, परंतु रॉय के जोर देने पर लेनिन के विचारों में कुछ संशोधन किया गया और ये निर्णय लिया गया कि कम्युनिस्टों को जहां एक ओर साम्राज्यवाद के खिलाफ संघर्ष में क्रांतिकारी राष्ट्रीय बुजुर्गवा को समर्थन देना चाहिए, यानी कि जो व्यापारी हैं एक तरह से आप कहिए उन्हें बुजुर्गा कहते हैं, और वहीं उन्हें मजदूरों और किसानों के बीच सहयोग द्वारा अपने संघर्ष को स्वतंत्र रूप से आगे बढ़ाना चाहिए। और अक्टूबर 1920 में एम एन रॉय ताशकंद आए और जहां इन्होंने सैनिक स्कूल कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की और इस कम्युनिस्ट इंटरनेशनल को संबोधित भी किया और भारतीय फ्रंटियर जनजाति के लोगों और मुहाजिर मुसलमानों जो तुर्की के खलीफा के प्रति अंग्रेज सरकार के रोक से तंग आकर ताशकंद गए थे, इन्हें सैनिक सैनिक प्रशिक्षण दिया, अपनी सेना में एक तरह से शामिल करने के लिए तैयार किया। और इन मुहाजिरों पर भारत वापसी के बाद पेशावर षड्यंत्र केस चलाया गया था और जिसमें मोहम्मद अकबर शाह और गौर गोहर प्रमुख थे इसमें, तो इनके नाम भी याद रखिएगा आप लोग और पेशावर षड्यंत्र भी आप लोगों को याद रखना चाहिए इसमें, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे कि आपका एम एन रॉय एक तरह से हमारे देश में आप देखिए वामपंथी के आप कह सकते हैं संस्थापक मान लीजिए इन्हें, और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक कह लीजिए। और इस बीच भारत के बाहर भारत के बाहर काम कर रहे कुछ क्रांतिकारी वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, भूपेंद्र नाथ दत्त, बरकतुल्लाह भी मार्क्सवादी हो गए। और इस दौरान भारत में भी कुछ कम्युनिस्ट समूहों का आविर्भाव होता है और महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन रोकने के कारण के बाद इसके कुछ समर्थक भी मार्क्सवादी के साथ जुड़ जाते हैं और जिनमें आप देखेंगे श्रीपद अमृत डांगे प्रमुख थे, जिन्होंने बंबई में एक कम्युनिस्ट ग्रुप की संगठित किया था और ये चाहते थे कि कम्युनिस्ट एक ग्रुप के रूप में कांग्रेस के अंदर ही काम करे, कांग्रेस के साथ मिलकर। सिंगारवेलु चेट्टियार ने मद्रास में लेबर किसान पार्टी की बनाने की घोषणा की है। वह असहयोग आंदोलन के स्थगन से दुखी थे और इनका मानना था कि असहयोग आंदोलन को मजदूरों की राष्ट्रीय हड़ताल से मिलाना चाहिए था। और बंगाल में मुजफ्फर अहमद ने भी लेबर स्वराज पार्टी की स्थापना बनाई थी। इन पार्टियों से कौन संबंध रखता है ये आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए। कई बार वनडे एग्जाम में प्रीलिम्स में क्वेश्चंस पूछ लेता है।
इन कम्युनिस्टों को अंग्रेजी विद्वेष के कारण एक अखिल भारतीय संगठन बना पाना मुश्किल लग रहा था और इनमें से चार प्रमुख कम्युनिस्टों को पकड़कर सरकार ने इन पर कानपुर षड्यंत्र केस भी चलाया था और इन पर भारत में ब्रिटिश प्रभुसत्ता को समाप्त करने का आरोप भी लगाया था। और आप देखिए इनका उद्देश्य भी यही था कि ब्रिटिश यानी कि अंग्रेजों को भगाना, उनकी प्रभुसत्ता को समाप्त करना। इस प्रकार के वामपंथी कम्युनिस्ट दल जो 1920 के बाद भारत में अस्तित्व में आए, दिसंबर 1925 में इनमें से अधिकांश समूह कानपुर में आपस में मिले और इन्होंने एक अखिल भारतीय स्तर का संगठन कायम किया और जिसका नाम कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया रखा गया है। और इसने अपने सभी सदस्यों से कांग्रेस का सदस्य बनने के लिए कहा और उस उनसे ये भी कहा गया कि उन उसके सभी मंचों पर वे एक सशक्त वामपंथ बनाए और इन्होंने अपना अंतरिम संविधान भी बनाया और अपना उद्देश्य भी निर्धारित किया और भारत के समस्त समुदाय के हितों में उत्पादन के साधनों और धन संपत्ति के बंटवारे में समान मालिकाना हक और नियंत्रण के आधार पर भारत को पूर्ण स्वाधीनता और समाज का पुनर्गठन पुनर्गठन करने की बात की। एक तरह से आज अगर आप लोग सोच लीजिए, आज कोई व्यक्ति आए और इस तरह का संगठन बनाए जो आप देखिए समान संपत्ति की बात करें, समान सामाजिक सामाजिक की बात करें, समानता की बात करें, तो आप देखिए आज भी बहुत सारे लोग जुड़ जाएंगे और उनकी विचारधारा को सही ठहराएंगे। क्योंकि आप देखिए अमीर गरीबी की खाई देख लीजिए हमारे देश में, सामाजिक क्षेत्र में आप देखिए भेदभाव होता रहता है। कानपुर कॉन्फ्रेंस से भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की औपचारिक शुरुआत हुई और अब इन्हें ब्रिटिश कम्युनिस्टों का भी सहयोग प्राप्त होने लगा और एक कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार करने के लिए गुप्त बैठकें आयोजित करने लगे। और इस समय इस नवजात कम्युनिस्ट आंदोलन के सामने कुछ समस्याएं भी थीं, जैसे धन का अभाव, पैसा भी तो चाहिए, कार्यकर्ताओं का अभाव, कार्यकर्ता भी नहीं थे, क्रांतिकारी चरित्र और कम्युनिस्ट इंटरनेशनल से संबद्धता के कारण सरकार का विद्वेषपूर्ण रवैया और भारतीय समाज के सुविधा प्राप्त वर्ग का असहयोग। क्योंकि आप देखिए जो आप आत्मनिर्भर निर्भर था भारतीय समाज, वो इनसे नहीं जुड़ा। और आप देखेंगे परंतु इन रुकावटों के बावजूद कम्युनिस्ट आंदोलन लोकप्रिय हुआ और इन्होंने बंबई और पंजाब में मजदूर व किसान पार्टियां बनाकर अखबारों के माध्यम से अपने विचारों और कार्यक्रमों को प्रचारित प्रसारित भी किया। अगर हम लोग मजदूर और किसान पार्टियों की स्थापना की बात करें तो आप देखेंगे कि उन्नीसवीं उन्नीसवीं सदी के औद्योगिक औद्योगिकरण ने श्रमिक वर्ग को जन्म दिया और चूंकि पूंजीपति एवं श्रमिकों के हितों में मौलिक विरोधाभास था, और आप देखिए अभी भी देखने को मिलता है क्योंकि पूंजीपति अपने फायदे के लिए काम करेंगे, वो कम मजदूरी देंगे, ज़्यादा काम करवाएंगे, और इसलिए आप देखेंगे जो श्रमिक वर्ग होगा, जो मजदूर होंगे, वो स्वाभाविक सी बात रहेगी कि उनमें गुस्सा रहेगा और इसलिए श्रमिक असंतोष अवश्य भावी था। और आप देखेंगे श्रमिकों के शोषण में ब्रिटिश पूंजीपतियों के साथ साथ भारी भारतीय पूंजीपति भी पीछे नहीं थे। हालांकि सरकार द्वारा श्रमिकों के हित में फैक्ट्री एक्ट लाए गए थे और परंतु इनका क्रियान्वयन सही ढंग से नहीं किया गया था। अभी भी आप देख लीजिए, हमारे भारत में न्यूनतम समर न्यूनतम मजदूरी की बात की गई है कि कम से कम इतना मजदूरी मिलनी चाहिए, इतने घंटे निर्धारित किए गए हैं काम के, लेकिन फिर भी आप देखते हैं कि उनसे ज़्यादा काम करवा कम करवाया जाता है, पैसा भी कम दिया जाता है। प्रारंभ में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इन श्रमिकों की समस्याओं को नज़रअंदाज करती थी, क्योंकि वे नहीं चाहते थे कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का संयुक्त मोर्चा विघटित हो। और 19वीं सदी के अंतिम दशकों में बुजुर्गा वर्ग के नेतृत्व में श्रमिक संगठन बनाए जाने लगे थे, परंतु इनका नेतृत्व भी सीमित था और मांगें भी सीमित थीं। ये अपने मांगों में आर्थिक मांगों के साथ सांप्रदायिक मांगों को भी जोड़ देते थे। जैसे अठारह सौ छियानवे संतानवे में कलकत्ता मजदूर असंतोष ने सांप्रदायिक दंगे का रूप भी ले लिया था और इनके प्रारंभिक आंदोलन एक विस्फोट का रूप लेकर पुनः शांत हो जाते थे। फिर धीरे धीरे इनके संगठन और नेतृत्व दोनों में ही परिवर्तन हुआ और इनकी मांगों में भी परिवर्तन हुआ। अब इनकी आर्थिक मांगों में राजनीतिक मांगें भी जुड़ने लगी और स्वदेशी आंदोलन के माध्यम से उत्तर भारत के साथ साथ दक्षिण भारत में भी श्रमिक आंदोलन तेज हो गया। और आप देखेंगे 1908 तक स्वदेशी आंदोलन के अवसान के उपरांत श्रमिक आंदोलन भी मंद पड़ जाता है और अब तक वर्गीय चेतना स्पष्ट नहीं हो पाई थी, क्योंकि अभी तक बाबू दादाओं के माध्यम से ही श्रमिकों को संगठित किया जाता था। फिर आप देखेंगे 1920 का दशक आता है और इसमें राष्ट्रवादियों में श्रमिक नीतियों के संबंध में कुछ परिवर्तन आने लगे थे। उन्हें भी ये लगने लगा था कि औद्योगिकरण और औद्योगिक विकास का संपूर्ण भार श्रमिक वर्ग पर न डालकर उद्योगपतियों द्वारा भी इनकी कीमत चुकानी चुकाने की बात की जानी चाहिए। और परिणाम स्वरूप 1920 में all India trade union Congress की स्थापना हुई। कब? 1920 में। और अब बहुत से औद्योगिक श्रमिक राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ने लगे और किंतु इन चरण में भी श्रमिक आंदोलन में कोई विशेष परिवर्तन नहीं हुआ, कोई मूल परिवर्तनवादी दृष्टिकोण भी विकसित नहीं हुआ। और कांग्रेस नेता संयुक्त राष्ट्रीय मोर्चा के आदर्श से ही जुड़े रहे और वे श्रमिक असंतोष को एक सीमा से आगे बढ़ बढ़े नहीं देखना चाहते थे। और आप देखिए कि अगर आप लोग पहले शुरुआत में आप देखिए कांग्रेस की अलग बात थी, क्योंकि आप देखिए कांग्रेस ने जो स्थानीय मुद्दे थे उन पर ध्यान नहीं दिया, लेकिन गांधी जी आप दे आप देखते हैं चंपारण जाते हैं, चंपारण में उनका अपना स्थानीय मुद्दा था, उसमें आप देखिए आंदोलन करते हैं, तब आप देखिए लोग कांग्रेस से और राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ना शुरू कर देते हैं। और आप देखेंगे कि इस समय बंबई के श्रमिक आंदोलन में एक दूसरे प्रकार की प्रवृत्ति भी देखी गई, वह थी निचले स्तर के श्रमिक आंदोलन का उग्र रूप। 1923 के बाद उनमें जुझारू रूप विकसित हो रहा था और साम्यवादी ने इसी आधार पर आगे का आंदोलन निश्चित किया। और आप देखेंगे कि 1927 में समय सभी साम्यवादी दलों ने मिलकर श्रमिक एवं किसान पार्टी भी की स्थापना की और आगे चलकर किसी कामगार यूनियन की भी स्थापना की। अक्टूबर 1928 में मेरठ में एक किसान और मजदूर पार्टी बनाई गई और इसमें ब्रिटिश कम्युनिस्ट फिलिप स्पेट ने भी हिस्सा लिया था। और इसकी, इनकी प्रमुख मांगें क्या क्या थी? राजशाही व्यवस्था की समाप्ति, राष्ट्रीय स्वाधीनता, मजदूरों के ट्रेड यूनियन बनाने के अधिकार दिए जाएं, जमींदारी प्रथा का उन्मूलन किया जाए, भूमिहीन किसानों के लिए भूमि दी जाए, कृषि बैंकों की स्थापना की जाए, दिन में अधिकतम काम के आठ घंटे हों और औद्योगिक मजदूरों के लिए न्यूनतम वेतन तय किया जाए। और इसके बाद आप देखेंगे कलकत्ता में दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ बीस में हुए अखिल भारतीय कॉन्फ्रेंस में एक नेशनल एग्जीक्यूटिव काउंसिल की स्थापना की गई। कहाँ? कलकत्ता में, जो उन्नीस सौ बीस में हुआ। और जिसमें क्या कहा गया, जिसमें आप देखेंगे कि कम्युनिस्टों को भी शामिल किया गया और इन्हें आंदोलन को कांग्रेसी इस इन्हें आंदोलन को कांग्रेसी बुर्जुआ वर्ग से अलग स्वतंत्र रूप से आगे बढ़ाने और कम्युनिस्ट इंटरनेशनल से संबंध कायम रखने के लिए निर्देशित किया गया। अगर हम लोग ट्रेड यूनियनों पर कम्युनिस्टों के प्रभाव की बात करें तो इनका भी प्रभाव पड़ा। इस बीच कम्युनिस्टों ने मजदूरों की हड़ताल का नेतृत्व करके ट्रेड यूनियन संगठनों पर अपना प्रभुत्व बढ़ा दिया। उदाहरण के लिए खड़गड़ा Railway वर्कशॉप, बंबई के टेक्सटाइल मिल के मजदूरों पर। अप्रैल से अक्टूबर 1928 तक बंबई के टेक्सटाइल मजदूरों ने वेतन में कटौती के खिलाफ भारी हड़ताल की और इन हड़तालों में कम्युनिस्टों, कम्युनिस्ट गिरनी कामगार यूनियनों ने सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा की और सरकार ने उद्योगों में अशांति का जिम्मेदार कम्युनिस्टों को बताया और उनकी गतिविधियों को रोकने का उपाय खोजने लगे। और 13 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को वायसराय ने ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट पारित किया था और इस कानून ने मजदूरों की समस्याओं को सुलझाने के लिए ट्राइब ट्राइब्यूनलों की स्थापना हुई और पर व्यवहार में इसके द्वारा हड़तालों पर प्रतिबंध लगा दिया गया। और उन्नीस सौ उनतीस में आप देखेंगे मेरठ षड्यंत्र केस में तेरह कम्युनिस्टों को गिरफ्तार भी किया गया था। और इस प्रकार सरकार ने वामपंथी दलों का दमन करने का पूरा प्रयास किया और इन पर केस, इस केस में से कम्युनिस्ट आंदोलन को धक्का पहुंचने के बजाय इसमें कम्युनिस्टों ने में अधिक बलिदान व शहादत की भावना जगाई और अदालत के समक्ष बचाव में अभियुक्त कम्युनिस्टों ने जो बयान दिए उन्होंने देश में ब्रिटिश विरोधी भावनाएं जगाई और कम्युनिस्ट आंदोलन की प्रतिष्ठा को भी बढ़ाया। और इस प्रकार सरकार की मंशा न केवल असफल रही बल्कि इसके एकदम उल्टे परिणाम निकले। लेकिन एक अन्य मामले में सरकार को कामयाबी नहीं मिली। आगे बढ़ता हुआ मजदूरों का आंदोलन नेतृत्व विहीन हो गया, लेकिन इसके साथ ही कम्युनिस्टों ने अपने ऊपर एक घातक प्रहार किया और इन्होंने कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के छठे कांग्रेस में से निर्देशित होकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से नाता तोड़ लिया और इसे पूंजीपति वर्ग की पार्टी घोषित कर दी। किसे? कांग्रेस को। अब कम्युनिस्टों का काम था कि सशक्त संघर्ष को आगे बढ़ाना और इसका नतीजा ये हुआ कि उस समय अलग धलग पड़ गया और ये सभी सबसे बड़े जनसंपर्क की ओर जा रहा था। आप देखिए, अगर कांग्रेस के साथ मिले रहते तो एक तरह से भारत में तो मजदूर मजबूत रहते, लेकिन आप देखेंगे ये कांग्रेस से अलग हो जाते हैं, अलग धलग पड़ जाते हैं।
सरकार ने स्थिति का फायदा उठाकर 1934 में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को गैर कानूनी घोषित कर दिया, परंतु कई कम्युनिस्टों द्वारा खुद को सविनय अवज्ञा आंदोलन से जोड़े रखने के कारण सीपीआई महाविनाश से बच गया। और आप देखेंगे 1935 में परिस्थितियों में पुनः बदलाव आया और कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के नए रूप के कारण कम्युनिस्ट कार्यकर्ताओं को राष्ट्रीय कांग्रेस के नेतृत्व में चल रहे आंदोलन से खुद को पुनः जोड़ना पड़ा। और आप देखेंगे इसके बाद, उसके बाद से अनेक कम्युनिस्टों ने इंडियन नेशनल कांग्रेस और नई गठित समाजवादी कांग्रेस पार्टी के अंदर से अपनी गतिविधियां जारी रखी और इस प्रकार मार्क्सवादी विचारों वाली समाजवादी पार्टी 1934 से 1943 तक प्रतिबंधित रही, पर इन्होंने अपनी भूमिगत कार्य जारी रखे, यानी कि सबके सामने ना आकर आप देखिए अपना काम गुपचुप तरीके से करते रहना, इन्होंने वो काम जारी रखा अपना। इन पॉइंटों को भी आप लोग पढ़ लीजिएगा अच्छे से और याद रखिएगा ये प्रीलिम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। इसमें आप देखेंगे बंबई में श्रीपाद अमृत डांगे ने गांधी और लेनिन नाम का एक पर्चा प्रकाशित किया और पहले समाजवादी साप्ताहिक दा दी सोशलिस्ट की शुरुआत की थी। और मुजफ्फर अहमद ने बंगाल में नवयुग निकाला और बाद में कवि काजी नजरुल इस्लाम के सहयोग से बंगाल का प्रकाशन किया। पंजाब में गुलाम हुसैन ने कुछ अन्य लोगों के साथ मिलकर इन इनकलाब का प्रकाशन किया था। और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन को समाजवादी दृष्टि प्रदान की और उन्नीस सौ उनतीस के बाद भारत में भी समाजवाद और समाजवादी विचारकों, विचारों के प्रतीक बन गए। और वर्गों के संघर्ष को गांधी जी द्वारा अस्वीकार किए जाने पर नेहरू ने गांधी जी की आलोचना की। शोषण, शोषितों के बीच शांति और समन्वय की शिक्षा देने के लिए और पूंजीपतियों और जमींदारों का हृदय परिवर्तन का ट्रस्टीशिप का सिद्धांत प्रस्तुत करने के लिए भी गांधी जी की आलोचना की गई। और भारत की कम्युनिस्ट पार्टी ने अपने सभी सदस्यों से कांग्रेस का सदस्य बनने के लिए भी कहा था। और शुरुआती दौर में के कम्युनिस्टों के राजनीतिक कार्य का मुख्य रूप मजदूरों और किसानों के दलों को संगठित करके उनके माध्यम से काम करना होता था। और इस प्रकार का पहला संगठन लेबर स्वराज पार्टी था, जो कांग्रेस जो कांग्रेस का संगठन था। और नवंबर 1925 में इसका संगठन बंगाल में मुजफ्फर अहमद, नजरुल इस्लाम, हेमंत कुमार सरकार और कुछ दूसरे लोगों ने मिलकर किया था। 1928 तक आकर सभी प्रांतीय संगठनों को मिलाकर एक नया संगठन वर्कर्स एंड प्रेजेंट्स पार्टी बनाया गया और इसको अखिल भारतीय संगठन का रूप दिया गया। 1924 में कानपुर में श्रीपाद अमृत डांगे, मुजफ्फर अहमद, मालिनी गुप्ता, शौकत उस्मानी को षड्यंत्र, कानपुर षड्यंत्र के मुकदमे में फंसाकर सरकार ने कम्युनिस्ट आंदोलन को कुचलने की कोशिश की। तो कानपुर षड्यंत्र आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए। ये आप देखें कम्युनिस्ट आंदोलन को कुचलने के लिए एक तरह से षड्यंत्र था। और इसमें आप देखेंगे कौन कौन, श्रीपाद अमृत डांगे, मुजफ्फर अहमद, मालिनी गुप्ता, शौकत उस्मानी को फंसाया गया था या इसमें शामिल थे।
मार्च उन्नीस सौ उनतीस में सरकार ने 32 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसमें क्रांतिकारी राजनीतिक कर्मी और ट्रेड यूनियन के लोगों के साथ तीन ब्रिटिश कम्युनिस्ट भी शामिल थे। इसमें फिलिप स्प्रेट, बेन ब्रेडले और लेस्टर हचिनसन, मेरठ षड्यंत्र के नाम से इसे आप लोग जानते हैं, इसमें इन्हें गिरफ्तार किया गया था। मेरठ राजद्रोह के कैदियों को बचाने के लिए अनेक राष्ट्रवादी सामने आए, जिसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू, एम ए अंसारी, एम सी झागला भी शामिल थे। गांधी जी मेरठ जेल जाकर कैदियों से मिले थे, महात्मा गांधी जी, तो ये भी याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि इसमें कुछ और पॉइंट है, इन्हें भी याद रखिएगा आप लोग। वामपंथियों ने 1931 में गांधी इरविन समझौते को राष्ट्रवाद के साथ कांग्रेसी विश्वासघात की संज्ञा दी थी। और पेशावर षड्यंत्र 1922 में होता है, कानपुर षड्यंत्र 1924 में होता है, मेरठ मेरठ षड्यंत्र उन्नीस सौ उनतीस में होता है। ये डेट भी आप लोग याद रखिए, कई बार क्रम से लगाने के लिए आ जाता है। भारत में कम्युनिस्ट आंदोलन में बदलाव की सैद्धांतिक और राजनीतिक बुनियाद 1926 की शुरुआत में एक दस्तावेज के जरिए रखी गई, जिसको दत्त ब्रेडली थीसिस के नाम से जाना जाता है। और उत्तर प्रदेश के कम्युनिस्टों में ने सत्यभक्त सत्यभक्त के नेतृत्व में 1 सितंबर 1924 को कानपुर में भारतीय साम्यवादी दल की स्थापना की थी। और कम्युनिस्ट इंटरनेशनल ने भारत की समस्याओं को हल करने के लिए एक कमीशन व उप समिति की नियुक्ति की थी, जिसका नाम माली ब्यूरो थी। क्या? माली ब्यूरो। और 1946 में भारतीय साम्यवादी दल ने मंत्रिमंडलीय शिष्टमंडल के सम्मुख एक प्रस्ताव रखा और भारत को सत्रह पृथक प्रभुसत्तापूर्ण राज्यों में बांट दिया जाए। और आप देखेंगे भारत के लिए पूर्ण स्वाधीनता की मांग कर, करने वाली अखिल भारतीय साम्यवादी दल पहली पार्टी थी। 1927 में भारत में पहली बार एक मई को मई दिवस मनाया गया था। और आप देखिए मजदूर दिवस भी आप लोग एक मई को मनाते हैं। अब 1942 में के भारत छोड़ो आंदोलन 1946 के नौसेना विद्रोह का साम्यवादियों ने समर्थन भी किया था। और वामपंथी दल हो गए, इनके संस्थापक हो गए, ये जरूर याद रखिएगा। फॉरवर्ड ब्लॉक सुभाष चंद्र बोस, भारतीय Bolshevik party N Dutt Majumdar, the radical democratic party M N Roy, Bolshevik Lenin Leninist party Indra Sen व अजीत रॉय, भारतीय क्रांतिकारी साम्यवादी दल सौमेंद्र नाथ टैगोर इसमें शामिल थे। ठीक है, और अब आती है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की बात, इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कम्युनिस्ट पार्टियां अपने आंदोलन इंडियन नेशनल कांग्रेस से कमोबेश अलग हो, होकर चलाने में ज़्यादा विश्वास करती थी और कई बार तो इन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन की सीमाओं का अतिक्रमण भी किया। उदाहरण के तौर पर आप देखें समय समय पर कांग्रेस की आलोचना करना, उसे बुजुर्गा की पार्टी बताना, यानी कि व्यापारियों की पार्टी बताना, गांधी जी को बुजुर्गाओं का दलाल कहना जैसी विचारधारा रखने के कारण ये राष्ट्रीय आंदोलन की मुख्य धारा से नहीं जुड़ पाए। कौन? कम्युनिस्ट।
और परंतु आप देखेंगे कांग्रेस के भीतर भी एक अच्छी खासी तादाद समाजवादी विचारधारा की ओर आकृष्ट थी और उन्होंने कांग्रेस के भीतर ही एक समाजवादी कार्यक्रम बनाने का प्रयास भी किया। ये भी कम्युनिस्टों की तरह मार्क्सवादी से प्रभावित थे और इनके विचार कम्युनिस्टों से कुछ भिन्न थे। ये अपने आप को इंडियन नेशनल कांग्रेस से जोड़ते थे, जबकि कम्युनिस्ट खुद को कम्युनिस्ट इंटरनेशनल से जोड़ते थे। और ये राष्ट्रवादी थे और जबकि कम्युनिस्ट अंतर्राष्ट्रीय साम्यवादी थे। तो ये अंतर हो गया इनमें। समाजवादी कांग्रेसी और मजदूरों और किसानों को कांग्रेस से जोड़कर एक विस्तृत जनाधार तैयार करना चाहते थे और एक स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए मजदूरों की हड़ताल और किसानों के संघर्ष को एक प्रभावशाली हथियार भी मानते थे। और ऐसे समाजवादियों में पंडित जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव, अच्युत पटवर्धन, राम मनोहर लोहिया आदि प्रमुख थे। और जो समाजवादी पार्टी है ना, राम मनोहर लोहिया की बात करती रहती है। आप देखते हैं अखिलेश यादव और आपकी मुलायम सिंह यादव आप जानते होंगे। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि 1934 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के समापन के बाद कांग्रेसियों का एक हिस्सा विधायिका में प्रवेश करने के लिए प्रेरित हुआ और जिससे वो सरकार के भीतर रहकर कांग्रेस के हितों के लिए कार्य कर सके। इन्हें संविधानवादी कहा गया और गांधी जी ने इसका समर्थन किया था, परंतु इसी समय कांग्रेस के भी एक वर्ग ने इनके विधायिका में घुसने से कांग्रेस की क्रांतिकारी चरित्र को नष्ट होने से बचाने के लिए कांग्रेस के भीतर ही समाजवादी पार्टी बनाना चाहा। और समाजवादी कांग्रेसियों का विश्वास वर्ग संघर्ष में था। ये पूंजीवादी जमींदारों, रजवाड़ों को समाप्त कर कामगार जनता को ऊपर उठाने के लिए कांग्रेस पार्टी के कार्यक्रम में मूलभूत परिवर्तनवाद, परिवर्तनकारी सामाजिक और आर्थिक उपायों को शामिल करना चाहते थे। और इस प्रकार तीसरे दशक के प्रारंभ में इन कांग्रेसियों द्वारा बिहार, यूपी, बंबई, पंजाब जैसे प्रांतों में समाजवादी दल बना लिए। और इसमें आप देखेंगे 1933 में नासिक जेल में जयप्रकाश नारायण और Achyut Patwardhan, M R Asani, N G Gore, Ashok Mehta, N M Joshi और एम एल दंतवाला जैसे कुछ नौजवानों ने कांग्रेस के भीतर ही समाजवादी पार्टी बनाने की बात सोची और पूंजीपति व उच्च वर्गीय बुजुर्गा वर्ग के प्रभाव को कम करने के लिए एक अखिल भारतीय समाजवादी पार्टी बनाने की भी आवश्यकता महसूस की। ये लोग पश्चात माध्यम मध्यम वर्ग से आए थे और मार्क्स और गांधी और पश्चिम के सामाजिक जनतंत्र के विचारों से काफ़ी प्रभावित थे। इंदिरा गांधी की आप सोचिए, जब हमारे देश में 1975 में राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है उस समय, उसके बाद आप देखिए जयप्रकाश नारायण जेपी आंदोलन होता है और आप देखिए कि इंदिरा को हार का सामना करना पड़ता है, वो अपनी सीट हार जाती हैं, तो वही जयप्रकाश नारायण हैं।
यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। समाजवादी कांग्रेस के अग्रणी नेता जयप्रकाश नारायण असहयोग आंदोलन के स्थगन के बाद अमेरिका अपनी शिक्षा के लिए गए, जहां कम्युनिस्टों के संपर्क में आकर मार्क्सवादी बन गए वो। और ये रूस की बोल्शेविक क्रांति और कम्युनिज्म की सफलता के प्रशंसक भी थे। परंतु भारत आने पर इन्हें ये लगा कि भारतीय कम्युनिस्ट मास्को के कम्युनिस्ट इंटरनेशनल से आदेश ले रहे हैं और इन्हें ये पसंद नहीं था। और उन्नीस सौ उनतीस में भारत आने पर ये कांग्रेस पार्टी में शामिल हो जाते हैं। और भाई आप देखेंगे सोशलिज्म नामक पुस्तक द्वारा भारत में समाजवाद की प्रासंगिकता पर जोर देते हैं। और इन्होंने पटना में बिहार समाजवादी पार्टी की सहायता से प्रथम अखिल भारतीय समाजवादी कांग्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया और इसमें उन कांग्रेसियों की आलोचना की गई जो कांग्रेस के क्रांतिकारी चरित्र चरित्र के विरोध विरुद्ध विधायिका में घुसना चाहते थे। और इन कांग्रेस के में समाजवादियों को इस बात के लिए भी प्रेरित किया गया कि वे अपने कार्यक्रम कांग्रेस द्वारा अपनाए जाने के प्रयास को जारी रखें और एक प्रस्ताव पारित कर कांग्रेस को ऐसा कार्यक्रम अपनाने के लिए कहा गया जो कार्य व लक्ष्य की दृष्टि से समाजवादी हो। अक्टूबर 1934 में आप देखें कांग्रेस समाजवादी दल का गठन कांग्रेस के भीतर ही होता है और इस दल के प्रमुख सदस्य आप देखें जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव, अच्युत पटवर्धन, अशोक मेहता, मीनू मसानी, डॉक्टर राम मनोहर मनोहर लोहिया थे। आचार्य नरेंद्र देव ने एक पुस्तक समाजवाद एवं राष्ट्रीय आंदोलन लिखी थी। कांग्रेस समाजवादी पार्टी की प्रथम सम्मेलन बंबई की अध्यक्षता संपूर्णानंद ने की थी। और बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन जयप्रकाश नारायण, फूलन प्रसाद फूलन प्रसाद वर्मा, राहुल सांकृत्यायन ने किया था। और समाजवादियों के दबाव में ही 1936 के लखनऊ अधिवेशन में नेहरू ने कांग्रेस का लक्ष्य समाजवाद घोषित किया। और इसी प्रकार उन्नीस सौ सैंतीस के फैजपुर अधिवेशन में कृषि संबंधी आर्थिक प्रस्ताव पारित किए गए थे। तो ये भी याद रखिएगा। अगर हम लोग कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के कार्यक्रम की बात करें तो अखिल भारतीय सोशलिस्ट पार्टी का पहला वार्षिक अधिवेशन बंबई में होता है और जिसमें समाजवादी पार्टी, समाजवादी कांग्रेस पार्टी ने एक संविधान अपनाया जिसमें निम्नलिखित कार्यक्रम प्रस्तुत थे। समाजवादी का कांग्रेस पार्टी के कार्यक्रम को इंडियन नेशनल कांग्रेस द्वारा स्वीकार करना, मजदूरों व किसानों को उनकी आर्थिक उन्नति, स्वाधीनता और समाजवाद की प्राप्ति के लिए संगठित करना। और आप देखेंगे कि यूथ लीग, महिला संगठनों, स्वयंसेवी संगठनों को संगठित कर उनका समर्थन प्राप्त करना, अंग्रेजी सरकार के भारत को साम्राज्यवादी युद्धों में शामिल करने के लिए प्रयास का विरोध और ऐसे किसी भी संकट का प्रयोग स्वतंत्रता संघर्ष को तेज करने के लिए करना, संवैधानिक मामलों में अंग्रेज सरकार के साथ किसी भी प्रकार की समझौते का विरोध करना इसमें शामिल था।
और इसके अलावा आप देखेंगे इस सम्मेलन में भारत में समाजवादी समाजवादी समाज का खाका भी तैयार किया गया। मजदूरों व किसानों की उन्नति के लिए एक अलग कार्यक्रम अपनाया गया और इसमें मजदूरों के लिए एक ट्रेड यूनियन बनाने की भी स्वतंत्रता, हड़ताल पर जाने का अधिकार, जीवन यापन योग्य वेतन, सप्ताह में आधिकारिक अधिकाधिक 40 घंटे काम, बेरोजगारी, बीमारी, दुर्घटना, बुढ़ापे के लिए बीमे की व्यवस्था जैसी मांगें भी रखी गई। जबकि किसानों के लिए जमींदारी प्रथा की समाप्ति, सहकारी कृषि को बढ़ावा, लाभ न देने वाली भूमि पर लगान, टैक्स की माफी, भूमि लगान कम करना, सामंती करों की समाप्ति जैसी मांगें भी रखी गई। तो इसमें किसानों का भी हक देखा जा रहा है। अब देखिए आम लोगों की भी समस्याएं भी ध्यान में रखी जाए, कामगारों की भी, श्रमिकों की भी। समाजवादी समाजवादी कांग्रेस पार्टी के दो ही लक्ष्य प्रमुख थे, एक स्वतंत्रता और दूसरा समाजवाद। स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए इन्होंने एक सच्चे साम्राज्यवादी विरोधी संगठन बनाने के उद्देश्य से कांग्रेस के भीतर के साम्राज्यवाद विरोधी गैर समाजवादी ताकतों के साथ मिलकर काम करने का निर्णय लिया और यह भी निर्णय लिया कि ऐसा कोई कार्य नहीं करेंगे जिससे सच्चे राष्ट्रवादी तत्व इसके आंदोलन के खिलाफ होकर समझौतावादी दक्षिणपंथियों के साथ मिल जाए। और समाजवाद की प्राप्ति के लिए इन्होंने राष्ट्रवादी आंदोलन को समाजवाद की दिशा में ले जाने का निर्णय लिया और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा अपने कार्यक्रम स्वीकार करवाने के लिए भी जुटे। और राष्ट्रीय राजनीति पर अगर हम लोग कांग्रेस सोशलिस्टों का प्रभाव देखें तो गांधी जी रजवाड़ों, जमींदारों और पूंजीवाद को समाप्त करने की आवश्यकता में विश्वास नहीं करते थे। और इसीलिए आप देखिए इनका दलाल भी गांधी जी को कह दिया गया कई लोगों के द्वारा कि गांधी जी इनका पक्ष भी लेते हैं। और इन रजवाड़ों, जमींदारों और पूंजीपतियों का हृदय परिवर्तन करना चाहते थे गांधी जी, और जिससे ये अपने आप को राज्य जमींदार जमींदारियों या फैक्ट्रियों का मालिक समझने के बजाय प्रजा पट्टेदारों और मजदूरों के ट्रस्टी माने जाए। और इसलिए दक्षिणपंथी कांग्रेसियों के साथ इन्होंने भी समाजवादी कांग्रेस की संपत्ति जब्त करने वर्ग संघर्ष की बातों को अस्वीकार कर दिया था। और आप देखें लाल बहादुर, पंडित जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जैसे वामपंथी कांग्रेसियों ने समाजवादी कांग्रेस पार्टी के गठन का स्वागत तो किया, परंतु दोनों ही इस पार्टी में शामिल नहीं होते। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने राजनीति की शिक्षा चितरंजन दास से ली थी, जो उच्च वर्गों के बजाय जन सामान्य के लिए स्वराज्य के समर्थक थे और दलित, दमित, शोषित जनों और श्रमजीवी वर्गों के उत्थान और संरक्षण का ध्येय लेकर चलने वाली समाजवादी विचारधारा की ओर उनका आकर्षित होना स्वाभाविक सा भी था। ब्रुसेल्स सम्मेलन ये क्या था?
ब्रुसेल्स सम्मेलन में इन्हें समाजवाद, साम्राज्यवाद के विकास में पूंजीवाद की भूमिका का स्पष्ट बोध हुआ। तब इन्हें उन अंदरूनी शोषणकर्ताओं, दमनकर्ताओं से संघर्ष अनिवार्य लगने लगा जो विदेशी शासकों के देशी सहयोगी थे, और उनका ये समाजवादी रुझान भारत के भावी विकास में अत्यंत उपयोगी साबित हुआ और कांग्रेस की सोच एवं गतिविधियों पर भी इसका प्रभाव पड़ा। क्योंकि आप देखेंगे कि वो अंग्रेज तो वहाँ से एक तरह से हुक्म कर रहे थे, आगे एक तरह से ऑर्डर दे रहे थे, हमारे यहाँ शोषण हम ही लोग कर रहे थे और हमारे लोग ही अत्याचार हम पर कर रहे थे। अब आप देखिए बहुत सारे राजा ऐसे थे जो अंग्रेजों के साथ मिले हुए थे। फिर आप देखें कि औपनिवेशिक स्वराज के बजाय पूर्ण स्वाधीनता हासिल करने के पश्चात लोकतंत्रात्मक धर्मनिरपेक्ष समाजवादी गणतंत्र की स्थापना के उद्देश्य से पंडित जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने 1928 में भारतीय स्वाधीनता संघ का गठन किया, और जिसका उद्देश्य पूर्ण स्वाधीनता के लिए संघर्ष करना और स्वाधीन भारत में आर्थिक संरचना को समाजवाद की दिशा में मोड़ना था। धीरे धीरे नए विचारों का प्रसार प्रसार युवकों, छात्रों, किसानों, मजदूरों आदि में जारी रहा। नेहरू, बोस और अन्य वामपंथी झुकाव वाले समर्थकों के प्रयास से संगठित युवा संघों, हिंदुस्तान सेवा दल, नव जवान भारत सभा, स्वयंसेवक आंदोलन और छात्र संगठनों, अखिल भारतीय श्रमिक संघ का इसमें विशेष योगदान था। और पंडित जवाहरलाल नेहरू गांधी जी की पद्धति संघर्ष समझौता संघर्ष के बजाय सतत संघर्ष तक जब तक कि विजय न प्राप्त हो की पद्धति के समर्थक थे। और आप देखते हैं कि गांधी जी संघर्ष समझौता संघर्ष के पक्षधर थे, परंतु गांधी जी के कतिपय विचारों शोषक शोषित के बीच समन्वय, हृदय परिवर्तन, वर्ग संघर्ष की अमान्यता, ट्रस्टीशिप आदि से असहमत होते हुए भी जवाहरलाल नेहरू गांधी और दक्षिणपंथी कांग्रेस नेतृत्व से अलग होने को तैयार नहीं थे, क्योंकि कांग्रेस के नेतृत्व में चलने वाले आंदोलन को जन आंदोलन बनाने और जनचेतना के विकास में गांधी जी की महत्वपूर्ण भूमिका उनकी दृष्टि में स्पष्ट थी। और पृथक समाजवादी दल गठित करने के बजाय वे कांग्रेस में किसानों, मजदूरों की भागीदारी बढ़ाने के पक्ष में थे, पक्षधर थे। और कांग्रेस के हरिपुरा और त्रिपुरी अधिवेशन के अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस ने भारत के औद्योगिकरण और सोवियत नमूने पर नियोजित आर्थिक विकास पर जोर दिया। राष्ट्रीय योजना आयोग के प्रेरक भी बने। 1936 में नेहरू ने सुभाष चंद्र बोस के अलावा तीन समाजवादी कांग्रेसियों, जिसमें नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण, अच्युत पटवर्धन को कांग्रेस की कार्यकारिणी समिति में शामिल किया और कृषि संबंधी एक विशेष कार्यक्रम बनाया, जिसमें लगान में कमी, सामंती करों, वसूलियों की समाप्ति, सहकारी कृषि का प्रारंभ और कृषि मजदूरों के लिए जीवन यापन, युग मजदूरी, किसान यूनियनों के गठ-, गठन संबंधी मुद्दे शामिल थे। जो आज आप आज़ादी आज़ादी देख रहे हैं ना, वो इतना आसानी से नहीं मिल गई है, कितने पापड़ बेलने पड़े आप देखिए।
समाजवादी कांग्रेसियों ने किसान आंदोलन में एक महत्वपूर्ण भूमिका भी अदा की। प्रोफेसर एन जी रंगा, इंदुलाल याग्निक और स्वामी सहजानंद के प्रयासों से अखिल भारतीय किसान सभा संगठित हुई और किसान सभाओं ने जमींदारों प्रथा, जमींदारी प्रथा की समाप्ति, भूमि करों में कमी, कांग्रेस के साथ किसान सभा को पूरे तौर पर जोड़े जाने की मांग की। समाजवादी कांग्रेसियों ने भारतीय रियासतों के विषय में भी कांग्रेस की नीति को प्रभावित किया। कांग्रेस पहले अलगाव की नीति अपना रही थी, पर समाजवादियों के प्रभाव के कारण कांग्रेस भारतीय रियासतों के मामले में भी गहरी रुचि गहरी रुचि लेने लगी और समाजवादी कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने भारतीय रियासतों की जनता के निरंकुश शासकों के खिलाफ जनतांत्रिक आंदोलन में भी हिस्सा लिया और जन अधिकारों और उत्तरदायी सरकार के लिए संघर्ष भी किया इसमें। अब हम लोग कम्युनिस्ट पार्टी और कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी में अंतर देख लेते हैं। या आप हो सकता है कि प्रीलिम्स में, या आप देखिए स्टेट PCS मुख्य परीक्षा में भी आपसे इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेगा। तो आप देखेंगे कम्युनिस्ट पार्टी इन दोनों के उद्देश्य की दृष्टि से वामपंथी की दोनों धाराएँ एक समान थी, परंतु इन उद्देश्यों की प्राप्ति करने, प्राप्त करने के साधनों के स्तर पर दोनों धाराओं में वैचारिक मतभेद थे। एक तरह से आप लोग एक उदाहरण के जरिए समझ सकते हैं। मान लीजिए ये भी दो, दो दोनों दोस्त हैं और उनकी मंजिल एक ही है, किसी एक स्थान पर जाना है। वो अलग-अलग साधनों का उपयोग करता है, कोई बाइक से जाता है, कोई बस से जाता है, तो लेकिन उनकी मंजिल तो एक ही है। समझ रहे हैं आप लोग। साम्यवादी दल मार्क्स के सिद्धांतों और यथा हिंसा, सर्वहारा वर्ग की क्रांति में विश्वास करते थे। वहीं कांग्रेस समाजवादी दल के सदस्य लोकतांत्रिक मूल्यों और निष्पक्ष चुनाव, आपसी संवाद के आदि के माध्यमों का सहारा लेना चाहते थे। और साम्यवादी दल अंतर्राष्ट्रीय साम्यवादी संगठन कॉमिंटर्न सोवियत रूस को अपना संगठन केंद्र मानता था, जबकि कांग्रेस समाजवादी दल लोकतांत्रिक समाजवादी विचारधारा में विश्वास करता था। और साम्यवादी दलों ने मुख्यतः मजदूरों के साथ मिलकर आंदोलन को आगे बढ़ाने का प्रयास किया, जबकि समाजवादी दल ने किसानों के साथ मिलकर आंदोलन को गति प्रदान की। और आप देखेंगे इन वामपंथी दलों में वैचारिक मतभेद होते हुए भी सहयोग के विभिन्न चरण देखे गए हैं। इन्होंने साम्राज्यवाद के विरोध को अपना विरोध को अपना प्राथमिक लक्ष्य निर्धारित किया। विभिन्न परिस्थितियों से उपजे असंतोष के कारण मजदूर और कृषक जनता को एकजुट किया और जिसका चरम किसान और मजदूर पार्टी में देखने को मिलता है। वामपंथी आंदोलन का अगर हम लोग मूल्यांकन करें तो आप देखेंगे वामपंथियों के प्रभाव में राष्ट्रीय आंदोलन का नेतृत्व कर रही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को अपनी सामाजिक आर्थिक नीतियों को किसान मजदूर आधारित बनाना पड़ा है, क्योंकि आप देखिए शुरुआत में कांग्रेस इन लोगों की बात भी नहीं करती थी।
प्रारंभ में कांग्रेस ने कांग्रेसी नीतियों में बुजुर्गाई प्रवृत्ति विद्यमान थी, पर अब इनसे संबंधित हड़तालों के आयोजन, विभिन्न काश्तकारी नियमों को पारित करवाना, सामाजिक बुराइयों यथा मद्य निषेध हो, शोषणकारी कानूनों के उन्मूलन की बात हो आदि मुद्दों पर सहयोग देने का दबाव पड़ा। और अब ब्रिटिश साम्राज्यवाद के खिलाफ पूर्ण स्वतंत्रता का लक्ष्य स्पष्ट सामने आया। इन वामपंथी कार्यक्रमों को कांग्रेस नेतृत्व के कारण All India Trade Union Congress का जनाधार विस्तृत हुआ और 1931 के कराची अधिवेशन में जनता के मौलिक अधिकारों की घोषणा हुई। 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन हुआ, जो कृषकों के प्रत्यक्ष समर्थन का घोतक था। और हालांकि कांग्रेस नेतृत्व ने कभी भी खुलकर इन समानांतर वामपंथी दलों का समर्थन नहीं किया था, क्योंकि कांग्रेस स्वयं को संपूर्ण भारतीय जनता का प्रतिनिधि मानती थी। और जिनका लक्ष्य आप देखें तो स्वतंत्रता, अहिंसा का सहारा लेकर एक तरह से आप देखिए स्वतंत्रता प्राप्त करना इनका उद्देश्य था। किसका? कांग्रेसियों का, कांग्रेस का। और वहीं वामपंथियों की बात करें तो ये मुख्यतः साम्यवादी दलों द्वारा स्वतंत्रता प्राप्त करने का साधन उग्र एवं हिंसात्मक था और जिस पर ब्रिटिश दमनात्मक कार्रवाई एक स्वाभाविक सी परिणति थी। परंतु जैसा कि हम देख चुके हैं कि जहां एक तरफ साम्यवादी दल शोषित व दमित जनता को आर्थिक सामाजिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक संगठन के रूप में परिवर्तित कर रहे थे, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी अपने विचारों से कांग्रेस के दक्षिणपंथी तत्वों को प्रभावित कर रहे थे। और इस प्रकार इन दोनों वामपंथियों ने राष्ट्रीय आंदोलन को स्फूर्ति एवं तीव्रता प्रदान की और इन्होंने युवा वर्ग को नई वैचारिक पद्धति का आभास कराया। और आप सभी जानते हैं कि देखिए युवा अधिकतर हिंसा की तरफ ही आकर्षित होते हैं, क्योंकि गर्म जोश रहता है और गर्म खून रहता है। उन्हें धर्मनिरपेक्ष सांप्रदायिकता से मुक्त और संकीर्ण राजनीतिक लाभों से मुक्त समाज के निर्माण की ओर अपनी ऊर्जा को प्रवाहित करने के लिए निर्देशित किया और जिसमें जिससे प्रभावित होकर क्रांतिकारी हिंसात्मक गतिविधियों की जगह समाजवाद का प्रसार हुआ। और कालांतर में युवा क्रांतिकारी बड़े बड़े साम्यवादी बने और कांग्रेस द्वारा आर्थिक क्षेत्र में लिए जा रहे पुनर्निर्माण के निर्णयों को नियोजन के माध्यम से पूरा करने का मार्ग वामपंथी दबावों का ही परिणाम था। और आप देखें कि वामपंथी आंदोलन की सीमाएं भी हैं, ये भी आप लोगों को देखना चाहिए। वामपंथी आंदोलन में अच्छाइयों के साथ साथ सीमाएं यानी कि बुराई भी थी जो राष्ट्रीय आंदोलन के अनुकूल नहीं थी। जैसे कोई भी विचारधारा तभी फलीभूत होती है जब जनता उसे पूर्ण रूपेण पूर्ण रूपेण ग्रहण करे, परंतु वामपंथी विचारों को जनता ने पूर्ण रूप से ग्रहण नहीं किया, क्योंकि इन्होंने जनता की कठिनाइयों को दूर करने के बजाय केवल उससे मुद्दा बनाया, कोई वास्तविक समाधान नहीं प्रस्तुत किया। और इनका नेतृत्व भी ऐसे मध्यवर्गीय लोगों के हाथ में था जिन्होंने इन समस्याओं को कभी झेला ही नहीं था। वामपंथी दलों ने गांधीवादी रणनीति को ठीक से नहीं समझा, जो कि पिछले 40 वर्षों से भारतीय जनता की मनोदशा में सुधार लाने के लिए क्रमिक सुधार के लिए प्रसारित थी, पर इन्होंने शीघ्रतापूर्ण अमूलचूल परिवर्तन का प्रयास किया और इसलिए वामपंथी प्रवृत्ति में राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान व्यापक उतार चढ़ाव दिखाई दिया। और जैसे 1920 में कांग्रेस सहयोग हो, 1930 में पृथक पहचान निर्माण की बात हो, 1940 के बाद सत्ता प्राप्ति का प्रयास भी हो, शायद इस कारण भी जनता, ये जनता का विश्वास जीतने में असफल रहे। और इनका उद्देश्य तो भारत की स्वाधीन स्वतंत्रता थी, पर संगठन के अंदर रूस था और जिसे साम्यवादी दल भारतीय जन स्वतंत्रता संग्राम की आवश्यकताओं के अनुसार अन्य साम्यवादी दलों को संगठित करने में असफल रहे। और इस एक एकजुटता के अभाव के कारण वामपंथियों ने संसाधनों व जनाधार की दृष्टि से आंचलिक आंचलिक स्तर पर भिन्न भिन्न नीतियों नीतियां अपनाई। उदाहरण के लिए आप बाद के दशकों में जहां भी केंद्र में ब्रिटिश ब्रिटिश समर्थक बने, वहां बंगाल में एक साथ आंदोलन तथा आंध्र प्रदेश में आप देखेंगे तेलंगाना आंदोलन को प्रोत्साहन दिया गया और भारत सरकार के विरुद्ध संगठित किया गया इन्हें। और तेलंगाना आप देखिए 2014 में अलग होता है, अलग राज्य भी बनाया जाता है, आपको मालूम होगा। परंतु इन सीमाओं के बावजूद वामपंथों का वामपंथ का उदय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की मुख्य घटना थी और मार्क्सवादी एवं वैज्ञानिक समाजवाद के प्रभाव में कांग्रेस ने संपूर्ण भारतीय जनता के हितों के अनुरूप आर्थिक सामाजिक मूल्यों पर बल देना शुरू कर दिया। वामपंथियों ने ही एक बार पूर्ण स्वतंत्रता की मांग रखी थी। वामपंथियों के प्रभाव में कांग्रेस के मंच से समस्त भारतीय जनता के हितों को ध्यान में रखते हुए योजनागत नीतियों का सूत्रपात हुआ और इन्होंने वर्ग चेतना उत्पन्न करने और वर्गीय हितों की रक्षा का महत्वपूर्ण कार्य भी किया। यानी कि आप देखिए इनकी कुछ वो आप समझिएगा, कोई भी काम करते हैं आप लोग तो उसके दो आप लोगों को पॉइंट देखने को मिलेंगे। कुछ पॉइंट नेगेटिव हो जाते हैं, कुछ पॉजिटिव हो जाते हैं, समझ रहे हैं आप लोग। तो एक सिक्के के दो पहलू जैसा ही इनका भी हाल है, कुछ फायदे भी हुए, कुछ नुकसान भी हुए। इनके कार्यों की कुछ सीमाएं रहीं, किंतु आज भी वामपंथी मुख्यतः शोषित व जनसाधारण को लक्ष्य कर ऐसे समाज के निर्माण के लिए प्रयत्नशील हैं जहां मानव का जीवन गरिमामय हो। और आप देखिए कि एक बात और आपको बता दूं, पहले आप देखिए कि हमारे देश में राजनीतिक दल, वामपंथी राजनीतिक दल काफ़ी मजबूत थे। अब आप देखिए कि पहले पश्चिम बंगाल में आप देखिए, अब आप देखिए ना के बराबर बचे हुए हैं, कमज़ोर पड़ चुके हैं। बिहार में कुछ देखने को मिलेंगे मजबूत, केरल की तरफ आप लोगों को कुछ इनकी मजबूती देखने को मिलेंगे। और भारत का मजदूर आंदोलन, भारत में मजदूर संघ का अस्तित्व 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में आधुनिक उद्योगों की स्थापना के साथ शुरू हुआ। Railway का निर्माण इस दिशा में प्रथम कदम था। आधुनिक उद्योगों उद्योगों के उदय के साथ साथ ही कारखानों में अनेक बुराइयां जैसे काम के अधिक घंटे, आवास की असुविधा, कम वेतन, अत्यधिक असुरक्षा आदि देखने को मिली। और कारखानों में सुधार हेतु प्रथम प्रयास समाज सेवी संस्थाओं द्वारा किया गया। 1878 में सोरावजी सपूरजी बंगाल बंगाली ने बंबई विधानसभा में श्रमिकों की कार कारावधि के बारे में एक विधेयक पेश करना चाहा, लेकिन असफल हो गए। और 1870 में बंगाल के शशिपाद बनर्जी ने मजदूरों का एक क्लब स्थापित किया और भारत श्रमजीवी नामक पत्रिका का प्रकाशन भी किया। तो ये नाम भी आप लोग याद रखिएगा।
और 1890 में एन एम लोखंडी महोदय ने बंबई मिल मिल हैंड्स एसोसिएशन की स्थापना की और जिसे आंशिक रूप से भारत का पहला मजदूर संघ माना जाता है। प्रारंभिक दिनों में राष्ट्रवादी नेताओं का रुख मजदूर आंदोलन के प्रति उदासीनता का था और उदासीनता का कारण साम्राज्यवाद विरोधी आंदोलन था जो अपने पहले चरण में था। राष्ट्रवादी नेता इस समय केवल उन्हीं मुद्दों पर लड़ना लड़ना चाहते थे जिससे समूचे देश की भागीदारी हो। और आप देखेंगे चूंकि राष्ट्रवादी नेता तीव्र औद्योगिकरण के पक्षधर थे अधिकांश नेता, इसलिए औद्योगिकरण के इस दौर में श्रमिक कानून, श्रम कानूनों को व्यवधान नहीं बनाना चाहते थे। और आप देखिए कि अठारह सौ सत्तावन से हो जाता है, जब से अंग्रेज आ जाता है, आ जाते हैं तभी से हम लोग कोशिश करने लगते हैं कि उनसे आज़ादी मिले, लेकिन थोड़ी मिल पाई। आप देखिए आगे सभी वर्ग जुड़ते रहे तब जाकर हमें आज़ादी मिली। और शुरुआत में कांग्रेस आप देखिए पढ़े लिखे लोगों की ही एक तरह से संस्था थी, इसलिए आप निचले तबके के लोग जुड़ भी नहीं पाए थे। और इस समय का एक मात्र समाचार पत्र मराठा तिलक मिल मजदूरों की रियायतों के लिए वकालत करता था। और मजदूर वर्ग की प्रथम संगठित हड़ताल ब्रिटिश स्वामित्व वाली रेलों में हुआ। और उन्नीस अठारह सौ निन्यानवे में ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर Railway में कार्यरत श्रमिकों ने कम मजदूरी और अधिक कार्य अवधि के कारण हड़ताल कर दी थी। मजदूर आंदोलन पर 1903 से 1908 के बीच चल चले स्वदेशी आंदोलन का सकारात्मक प्रभाव पड़ा। और 22 जुलाई 1908 को बाल गंगाधर तिलक को 8 वर्ष की सजा होने के बाद तत्कालीन बंबई के कपड़ा मजदूर लगभग एक सप्ताह तक हड़ताल पर रहे। मजदूरों की यह हड़ताल उस समय की सबसे बड़ी राजनीतिक हड़ताल थी। और आप देखें बीपी वाडिया द्वारा गठित मद्रास मजदूर संघ 1918 भारत का पहला आधुनिक मजदूर संगठन था। और महात्मा गांधी के भारत आने के बाद आप देखिए वो जिस तरह से जनमानस से जुड़ने का काम करते हैं, उसके बाद जनमानस जिस तरह से कांग्रेस से जुड़ने के काम करती है, क्योंकि आप देखिए कि चाहे चंपारण का आंदोलन देख लीजिए, उनका स्थानीय मुद्दा था, लेकिन गांधी जी समझ चुके थे कि अब इन्हें स्थानीय मुद्दों से भी जोड़ना चाहिए, तभी हमें उनका साथ मिलेगा। 1919 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना और आईएलओ में भारत की सदस्यता, और आप देखेंगे राष्ट्रवादियों का असहयोग आंदोलन भारत में एक अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन के रूप में सामने आया। 1920 में M N Joshi, Joseph Baptist और आप देखेंगे लाला लाजपत राय के प्रयासों से अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस एटक की स्थापना हुई। और फिर आप देखेंगे अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय हुए, जो 1920 में यह सम्मेलन बंबई में हुआ था। कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में पहली बार श्रमिकों के संगठनों, उनकी न्यायोचित मांगों और उनके संघर्ष के प्रति सहानुभूति व्यक्त करने का निर्णय लिया गया। और निम्नलिखित कांग्रेसी नेताओं ने एटक की अध्यक्षता की थी। लाला लाजपत राय हों, सी आर दास हों, सी एफ एंड्रयूज हों, जे एम सेन हों, गुप्त हों, और आप देखिए चाहे सुभाष चंद्र बोस हों, पंडित जवाहरलाल नेहरू हों। 1918 में गांधी जी ने अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना की थी।
याद रखिए, Ahmedabad textile labour association Gandhi ji ने 1918 में। एन एम जोशी के नेतृत्व में उन्नीस सौ उनतीस में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना की गई। सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय कांग्रेस ने मजदूर और किसान कांग्रेस के हाथ पांव हैं का नारा भी दिया, ये भी याद याद रखिएगा। कांग्रेस ने राष्ट्रवादियों ने सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में मई उन्नीस सौ सैंतालीस में एटक से अलग होकर भारतीय राष्ट्रीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना की। सरदार वल्लभ भाई पटेल को आप जानते होंगे, भारत को एक करने में इनका सबसे ज़्यादा योगदान रहा। और पहले हमारे देश की स्वतंत्रता जब हमें मिली आज़ादी, तो पहले गृह मंत्री थे हमारे और उप प्रधानमंत्री भी थे, ठीक है, ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। एक और बात आपको बता दूं कि उप मुख्यमंत्री, उप प्रधानमंत्री या उप मुख्यमंत्री का पद संविधान में कहीं नहीं दिया गया है। बस क्या रहता है कि मान लीजिए दो बराबरी कद कद के नेता हैं किसी पार्टी में, तो एक को आप देखिए प्रधानमंत्री बना देते हैं, एक को उप प्रधानमंत्री बना देते हैं। इसी तरह राज्यों में एक को मुख्यमंत्री और एक को उप मुख्यमंत्री। ब्रिटिश भारत की सरकार द्वारा लाए गए कारखान कारखाना अधिनियम देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये अधिनियम हो गया, ये शासनकाल हो, शासनकाल हो गया जिसके समय लाए गए। इसमें मुख्य बातें क्या थी? अठारह सौ इक्यासी का कारखाना अधिनियम ये लॉर्ड रिपन के समय लाया गया। सात वर्ष से कम आयु के बच्चों के कार्य पर प्रतिबंध लगाया गया। महीने में चार दिन का अवकाश की बात की गई है। अठारह सौ इक्यानवे का कारखाना अधिनियम लॉर्ड लैंसडाउन के समय लाया गया। सप्ताह में एक दिन का अवकाश और नौ वर्ष से कम आयु के बच्चों द्वारा कारखाने में कार्य करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया। कार्य अवधि ग्यारह घंटे प्रतिदिन निश्चित की गई। उन्नीस सौ ग्यारह का कारखाना अधिनियम लॉर्ड हार्डिंग के समय पुरुष कारावधि बारह घंटे निश्चित की गई। उन्नीस सौ बाईस का कारखाना अधिनियम लॉर्ड रीडिंग के समय बच्चों की कार्यावधि सात घंटे प्रतिदिन निश्चित की गई और बारह से पंद्रह साल के बच्चों की आयु के बच्चों की कारखाने में कार्य करने की अनुमति दी गई। उन्नीस सौ चौंतीस का कारखाना अधिनियम लॉर्ड विलिंगटन के समय मौसमी तथा गैर मौसमी कारखानों में अंतर किया गया। अल्पायु बच्चों की कार्य अवधि पाँच घंटे निश्चित की गई। श्रमिकों के चिकित्सा और आराम की व्यवस्था की गई। उन्नीस सौ चवालीस का कारखाना अधिनियम लॉर्ड वेवल के समय आए। नियमित कारखानों में श्रमिकों की संख्या कार्य अवधि नौ घंटे और कैंटीन की व्यवस्था की गई। अब बात करते हैं भारतीय पूंजीपति और राष्ट्रीय आंदोलन, तो इनके बारे में जान लीजिए। पूंजीवाद का विकास औपनिवेशिक काल में विशेषता बीसवीं सदी शताब्दी में भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास दूसरे औपनिवेशिक देशों से भिन्न था और बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ होने के तुरंत बाद ही भारतीय अर्थव्यवस्था में तेजी से आपात प्रतिस्थापन की प्रक्रिया शुरू हो गई थी और दोनों विश्व युद्ध तथा 1930 के विश्वव्यापी आर्थिक मंदी के दौरान भारत पर साम्राज्यवाद की पकड़ ढीली हुई और जिससे भारतीय उद्योगों का तेजी से विकास हुआ और विदेशी आयातित वस्तुएं देशी वस्तुओं द्वारा प्रतिस्थापित होने लगीं और भारतीय पूंजीपति विदेशी पूंजीपतियों के छोटे भागीदार के रूप में नहीं बल्कि स्वतंत्र पूंजी के आधार पर आगे बढ़ रहे थे।
और इस प्रकार से आप देखेंगे देसी उद्योगों के विकास, देसी उद्योगों के विकास से विदेशी व्यापार की औपनिवेशिक व्यवस्था उल्टी हो, हो रही थी। 1914 तक उपनिवेश तैयार माल का आयात और किसी संबंधी कच्चे माल का निर्यात करते थे, लेकिन आप देखेंगे कि 1914 से 1915 की 1914 से 1945 के दौरान ये ढांचा उलट गया। घरेलू उद्योगों में विदेशी पूंजी का अधिक महत्व नहीं था और इस अवधि में और कम होने लगा। और भारतीय पूंजीपतियों का ये विकास तभी संभव हुआ जब उन्होंने लगातार राजनीतिक और आर्थिक संघर्ष किया और ब्रिटिश साम्राज्यवाद द्वारा उत्पन्न किए गए संकट का दो विश्व युद्धों और व्यापक मंदी के दौरान पूरा लाभ उठाया। और आयात का मतलब होता है कि हम लोग कुछ खरीद रहे हैं, निर्यात का मतलब होता है हम लोग कुछ खरीद बेच रहे हैं, ठीक है। भारतीय पूंजीपतियों ने सूती वस्त्र, इस्पात उद्योग के क्षेत्र में आयात प्रतिस्थापन प्रारंभ किया और फिर धीरे धीरे बैंकिंग, जूट, विदेशी व्यापार, कोयला, चाय जैसे क्षेत्रों को अधिग्रहित किया, यानी कि अपने अंडर में लिया। 1920 के दशक में उन्होंने शक्कर, सीमेंट, कागज, रसायन, लोहा, इस्पात के क्षेत्र में भी निवेश प्रारंभ कर दिया। और इस प्रकार स्वतंत्रता के समय भारतीय, यानी कि आज़ादी के समय भारतीय भारतीयों के बहत्तर परसेंट हिस्से पर भारतीय उद्योगों का अधिकार हो चुका था। और वित्तीय क्षेत्र में भी भारतीय पूंजी ने व्यापक स्तर पर काम किया और जिसे 1914 के 30 परसेंट की अपेक्षा उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय बैंकों का कुल जमा राशि में हिस्सा आप देखेंगे 80 परसेंट हो गया था। और इस प्रकार हम देखते हैं कि औपनिवेशिक शासन के दौरान भारतीय पूंजीपति वर्ग का काफी ठोस आर्थिक विकास हुआ और इनके विकास की प्रक्रिया अन्य औपनिवेशिक देशों की तुलना में अलग थी। और भारतीय पूंजीपति वर्ग का विकास साम्राज्यवाद से स्वतंत्र और उनके विरुद्ध, उसके विरुद्ध हुआ और इसलिए इन्होंने अपने वर्गीय हितों को साम्राज्यवाद से जोड़कर नहीं देखा। और 1914 से उन्नीस सौ सैंतालीस के दौरान भारतीय पूंजीवाद के स्वतंत्र एवं द्रुतगामी विकास की वजह से पूंजीपतियों में साम्राज्यवाद विरोधी दृष्टिकोण अपनाने की दृढ़ता आई। और सबसे महत्वपूर्ण बात की लोकप्रिय वामपंथी आंदोलन से भयभीत होकर पूंजीपति वर्ग ने से साम्राज्यवाद से संघर्ष समझौता नहीं किया और पूंजीपति वर्ग को ये नहीं सोचना था वर्ग को ये नहीं सोचना था कि साम्राज्यवाद का विरोध करें करें या ना करें, बल्कि ये सोचना था कि साम्राज्यवाद से विरोध का रास्ता ऐसा हो जिससे पूंजीवाद को ही खतरा ना हो। और हालांकि विकास के प्रारंभिक स्तर पर भारतीय पूंजीपतियों के लिए यह संभव नहीं था और वे औपनिवेशिक राज्य से खुला संघर्ष कर सकें, और इसलिए 1905 से लेकर 1908 के स्वदेशी आंदोलन से वे बाहर ही रहे। और असहयोग आंदोलन 1920 से 1922 के समय यद्यपि बहुत से व्यवसायी आंदोलन में शामिल हुए, लेकिन पुरुषोत्तम दास टंडन जैसे कई बड़े पूंजीपतियों ने इस आंदोलन का वास्तव में विरोध ही किया।
और इसके इसके बाद के काल में पूंजीपतियों की स्थिति में परिवर्तन आया और पूंजीपतियों के बड़े वर्ग ने स्वतंत्रता संग्राम को अपना समर्थन दिया। एक बात और आपको बता दूं, पूंजीपति जो हमारे यहाँ के व्यापारी थे उनका भी अंग्रेज शोषण कर रहे थे। अपने यहाँ के व्यापारियों को तरह तरह के लाभ दे रहे थे, टैक्स से छूट देख लीजिए आप लोग, हमारे यहाँ के व्यापारियों का शोषण भी कर रहे थे। और हमारे देश के व्यापारियों की भी समझ में आ चुका है कि अगर भारत में रहना है तो भारत माता की जय कहना है। मतलब कहने का मतलब ये कि हमें आंदोलन का साथ देना होगा, इनके विरोध में हम नहीं रह सकते हैं अगर भारत में हमें व्यापार करना है। और वो भी इतने समझदार तो होंगे ही, वो सोच रहे होंगे कि अंग्रेजों का जाना अब तय है, और जाना तय है तो भारतीयों से तो बनाकर रखना ही होगा अगर यहाँ व्यापार करना है तो। वर्ग संगठन का उदय, उस समय भारत में यूरोपीय हितों का प्रतिनिधित्व काफी संगठित ढंग से हो रहा था और भारतीय पूंजीपति भी उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ बीस के प्रारंभ से ही भारतीय व्यवसायियों और पूंजीपतियों का राष्ट्रीय स्तर पर ऐसा संगठन बनाने का प्रयास करने लगे जो औपनिवेशिक सत्ता के सामने अपनी मांगों को सफलतापूर्वक रख सके। 1927 में भारतीय पूंजीपति सफल रहे और भारतीय वाणिज्य उद्योग महामंडल एफ आई सी सी आई का गठन हुआ। इसे जल्द ही पूंजीपति वर्ग के प्रतिनिधि के रूप में मान्यता भी मिल गई और एफ आई सी सी आई का लक्ष्य व्यापार वाणिज्य उद्योग का राष्ट्रीय अभिभावक बनना था। और इसने एक राष्ट्रवादी संगठन की तरह साम्राज्यवाद की उसकी समग्रता में एक आर्थिक समीक्षा प्रस्तुत की और साम्राज्यवाद के शोषण को उजागर किया। और अब पूंजीपति वर्ग के नेताओं ने राजनीति में प्रभावपूर्ण हस्तक्षेप की आवश्यकता को महसूस किया और इन पूंजीपतियों के रा, के राजनीति में सक्रिय होने का अर्थ रा, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ना था। और एफ आई सी सी आई के नेताओं ने 1928 में राष्ट्रवादी आंदोलन के विकास में ही एफ आई सी सी आई के विकास और राष्ट्रवादी आंदोलन की शक्ति में एफ आई सी सी आई की शक्ति को माना। और इस प्रकार अब पुरुषोत्तम दास टंडन के व्यक्तित्व में भी बदलाव आया है, और जबकि इसके पहले असहयोग आंदोलन का विरोध कर रहे थे, अब आप देखिए कि सपोर्ट में हो गए। धीरे धीरे भारतीय पूंजीपतियों ने अर्थव्यवस्था के हर क्षेत्र में साम्राज्यवादी नीतियों का विरोध करना शुरू कर दिया, क्योंकि आप देखिए इनका भी शोषण हुआ है तरह तरह से। 1944-45 में प्रमुख उद्योगपति जे आर डी टाटा, घनश्याम दास बिरला, अर्देशिर दलाल, श्रीराम कस्तूरा भाई, कस्तूर भाई लाल जी लाल भाई, ए डी सराफ और जॉन मथाई ने मजदूर बॉम्बे प्लान तैयार किया। पूंजीपति वर्ग का दोहरा उद्देश्य था और सरकार से समझौता हो जाए पर राष्ट्रीय आंदोलन कमजोर ना पड़े, यानी कि अपना भी फायदा इन्हें देखना था कि इनके काम धंधे बंद ना हो जाए। स्वदेशी आंदोलन का पूंजीपति वर्ग कट्टर विरोधी था और आप देखेंगे असहयोग आंदोलन का भी पूंजीपति वर्ग के एक तबके ने विरोध किया था। पुरुषोत्तम दास ने अपने आप को असहयोग आंदोलन का दुश्मन भी घोषित किया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन का अधिसंख्य पूंजीपतियों ने समर्थन भी किया था।
साम्राज्यवाद विरोध का स्वरूप क्या? संवैधानिक मार्ग। इसमें आप देखेंगे पूंजीपति वर्ग संवैधानिक संघर्ष और बातचीत के रास्ते को पूरी तरह से न छोड़ने का पक्षधर था और ये किसी आंदोलन या सविनय अवज्ञा के पक्ष में नहीं थे। पूंजीपतियों का यह दृष्टिकोण शुरू से ही था और ब्रिटिश सरकार से बातचीत का रास्ता हमेशा खुला रखा जाए, क्योंकि इन्हें अपने हित भी देखने थे। ठीक है, राष्ट्रीय आंदोलन इनके लिए सब कुछ नहीं था। और पूंजीपतियों के इस प्रकार के रवैये के कई कारण थे। इसमें आप देखेंगे पूंजीपतियों को यह भय था कि व्यापक सविनय अवज्ञा यदि लंबा खींचेगा तो जनता में उग्र सुधारात्मक चेतना फैल जाएगी, जो साम्राज्यवाद के साथ पूंजीवाद के लिए भी खतरा बन जाएगी। और साम्राज्यवाद विरोधी आंदोलन को पूंजीवाद विरोधी आंदोलन में परिवर्तित न होने देने के इरादे से उन्होंने हमेशा राष्ट्रीय आंदोलन को संवैधानिक विरोध के रास्ते पर लाने का प्रयास किया। और चूंकि इन्हें अपने सामान्य दिनादिन दैनंदिन व्यापार में शासन की न्यूनतम सहयोग की आवश्यकता पड़ती थी, इसलिए भी ये औपनिवेशिक शासन का लंबे समय तक और सर्वव्यापी विरोध नहीं कर सकते थे। और पूंजीपतियों को लगता था कि यदि राष्ट्रव्यापी राष्ट्रवादी शक्तियों ने संवैधानिक मंचों का पूर्ण बहिष्कार कर दिया तो सरकार ऐसी नीतियां आसानी से पारित करवा लेंगी जो भारत के आर्थिक विकास को गंभीर नुकसान पहुंचाएंगी। और इसलिए उसने औपनिवेशिक शासन द्वारा बनाए मंचों का समर्थन किया और साथ ही हिस्सेदारी भी की। हालांकि कुछ मामलों में उन्होंने बिना शर्त भागीदारी का समर्थन नहीं किया। उन्होंने ये निर्णय लिया कि आधारभूत मामलों पर बिना कोई समझौता किए केवल अपनी शर्तों पर ही हिस्सा लेंगे। उदाहरण स्वरूप आप देख सकते हैं 1934 में संयुक्त संसदीय समिति द्वारा प्रस्तुत संवैधानिक सुधारों के मसौदे को फिक्की ने प्रतिक्रियावादी कहकर अस्वीकृत कर दिया था। और पूंजीपतियों ने सामान्यतः राष्ट्रीय आंदोलन के प्रमुख संगठनों की सहभागिता या स्वीकृति के बिना अंग्रेज सरकार से संवैधानिक या आर्थिक सवालों पर बातचीत करने से मना कर दिया था। और इसलिए कई प्रमुख पूंजीपतियों ने प्रथम गोलमेज कॉन्फ्रेंस का बहिष्कार किया था, लेकिन गांधी जी के साथ दूसरी कॉन्फ्रेंस में ये भाग भी लिए थे। और पूंजीपतियों को अच्छी तरह मालूम भी हो गया था कि उनके हितों की सुरक्षा का आश्वासन उस समय तक नहीं मिल सकता है जब तक उसके पीछे कांग्रेस का समर्थन नहीं है। और इस प्रकार पूंजीपतियों द्वारा संवैधानिक पद्धति और प्रणाली के पक्षधर होने के प्रमुख कारण भी थे। वे दक्षिण पंथ को मजबूत करके वामपंथ को प्रभावहीन कर सकते थे और वे ब्रिटिश शासन को आश्वस्त कर सकते थे। वे उनकी सत्ता के बहने रहने में कोई बाधा नहीं डाल रहे हैं। पुरुषोत्तम दास ने आप देखिए 1942 में ये घोषित किया था कि वाणिज्यिक समुदाय की तमाम मांगों का ना तो उद्देश्य ना तो उद्देश्य ही है और ना ही उनके लिए यह संभव है कि वे ब्रिटिश शासन को समाप्त कर सकें। हालांकि पूंजीपतियों ने कभी-कभी जन आंदोलनों का समर्थन भी किया। उदाहरण के लिए 1931 के सविनय अवज्ञा आंदोलन का समर्थन, क्योंकि यह, उन्हें यह आवाज था कि उन, इन्हें जो भी प्राप्त हुआ है वह गांधी जी की वजह से था और आगे भी इच्छित वस्तुओं की प्राप्ति के लिए गांधी जी का सहयोग आवश्यक होगा, इसलिए इन्होंने 1931 के असहयोग आंदोलन को कमजोर ना होने देने का निर्णय लिया था। और इसके बावजूद इन्होंने जन आंदोलन को वापस लिए जाने के लिए समझौते की कोशिश की और तथा शासन व कांग्रेस के बीच मध्यस्थता के लिए अपनी सेवाएं भी प्रस्तुत करते थे। उदाहरण स्वरूप 1931 के गांधी इरविन समझौते के पहले ही वार्ता, पहले की वार्ता। हालांकि पूंजीपतियों ने हमेशा शांति और समझौते का प्रयास किया, लेकिन उन्होंने इसके लिए बुनियादी राष्ट्रीय मांगों में कटौती नहीं की और कुल मिलाकर राष्ट्रीय आंदोलन को कमजोर नहीं किया, जबकि राष्ट्रीय आंदोलन अपनी संविधान असंवैधानिकता के शिखर पर था। इसका निष्कर्ष देख ले देख लीजिए। आप देखेंगे कि जन आंदोलन के उग्रवादी हो जाने के भय से या दिनादिनी व्यापार के में नुकसान होने के डर से पूंजीपति वर्ग ने उपनिवेशित शासन के दमन का समर्थन नहीं किया था। ना तो आंदोलन की निंदा की और ना ही खुद को उससे अलग किया, क्योंकि संविधानवादी पूंजीपति वर्ग का लक्ष्य नहीं था और ना ही वे थोड़ा थोड़ा करके लक्ष्य की प्राप्ति के समर्थक थे। यदि ऐसा होता तो वे कांग्रेस के बजाय उदारवादियों के साथ दे, देते, क्योंकि कांग्रेस तो बार बार संघर्ष के गैर संवैधानिक तरीके अपना रही थी और ये वर्ग संवैधानिक साझेदारी को महज लक्ष्य की ओर एक कदम मानता था, जबकि लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अन्य कदम भी जरूरी हो सकते थे। हालांकि इस मुद्दे पर आप देखें कि शुरू में ही पूंजीपति वर्ग का रूप कुछ और था, पर समय के साथ इसमें भी परिवर्तन आया। स्वदेशी आंदोलन के दौरान यह वर्ग इसका कट्टर विरोधी भी था। स्वदेशी आंदोलन का 1921 में असहयोग आंदोलन का भी पूंजीपति वर्ग के एक तबके ने विरोध किया था। पुरुषोत्तम दास और तथा अन्य पूंजीपतियों ने अपने को सहयोग असहयोग आंदोलन का दुश्मन भी घोषित किया था। लेकिन चौथे दशक में छिड़े सविनय अवज्ञा आंदोलन का अधिका अधिकांश यानी कि अधिसंख्यक पूंजीपतियों ने समर्थन किया था, इसके पक्ष में थे। भारत छोड़ो आंदोलन शुरू होने के चार दिन पहले 5 अगस्त 1942 को पुरुषोत्तम दास, जे आर डी टाटा और घनश्याम दास बिड़ला ने वायसराय को लिखा था कि वर्तमान संकट से उबरने और एक नए सविनय अवज्ञा आंदोलन से बचने का एकमात्र तरीका यह है भारत को राजनीतिक स्वाधीनता प्रदान की जाए। कांग्रेस पूंजीपतियों के संबंध की अगर बात करें हम लोग तो कांग्रेस पे आप देखें एक कई बार आरोप लगता रहा कि ये पूंजीपतियों का समर्थन करती है। कांग्रेस और पूंजीपतियों के संबंधों को दो दृष्टिकोण से विश्लेषण कर सकते हैं इसमें। पहला है कि कांग्रेस पूंजीपतियों से अत्यधिक प्रभावित थी, जो कि इसका प्रयोग अपने वर्गीय स्वार्थी स्वार्थों के लिए करते थे। और दूसरा ये कि कांग्रेस पर पूंजीपतियों का कोई प्रभाव नहीं था, बल्कि कांग्रेस ने पूंजीपतियों को अपनी शर्तें शर्त पर काम करने के लिए विवश किया था। ये भी है, दो पॉइंट है।
कुछ विद्वान कहेंगे कि ये सही है, कुछ कहेंगे गलत है। प्रथम दृष्टिकोण इस विचार पर आधारित है कि पूंजीपतियों ने अपने कोष के प्रयोग से कांग्रेस को कुछ भागों पर लड़ने के लिए विवश किया, जैसे रू-, रुपए स्टर्लिंग के अनुपात में कमी, रुपए भारतीय उद्योगों को शुल्क संरक्षण और तटवर्ती परिवहन का भारतीय जहाजरानी के लिए आरक्षण। इसके अलावा कांग्रेस के कुछ राजनीतिक चुनाव में कांग्रेस प्रत्याशियों का चयन, 1930 के दशक के अंत में श्रमिक आंदोलन का दमन आदि भी पूंजीपति वर्ग से प्रभावित रहे। चूंकि इन्हें गांधी जी का पूरा भरोसा था गांधी जी पर, और इसलिए वे गांधी जी को समर्थन देते थे और गांधी जी भी पूंजीपतियों के समर्थक थे। और इस प्रकार कहा जा सकता है कि कांग्रेस अपनी प्रकृति में एक पूंजीवादी संगठन था, जो उन पर आरोप भी लगा। और दूसरे दृष्टिकोण के अनुसार अगर आप देखें तो आप देखेंगे कि साम्राज्यवाद के विरुद्ध वित्तीय व मौद्रिक स्वायत्तता तथा संरक्षण इत्यादि मांगे स्वतंत्र आर्थिक विकास के लिए आवश्यक मांगे थी और किसी भी साम्राज्य विरोधी संघर्ष में इन मांगों का शामिल होना आवश्यक था। और इसमें पूंजीपतियों के साथ साम्यवादी और समाजवादी भी शामिल थे। और दूसरी बात, आर्थिक राष्ट्रवाद का सिद्धांत भारत में प्रारंभिक राष्ट्रवादियों ने बनाया था, जबकि उस समय पूंजीपति वर्ग का अस्तित्व लगभग था ही नहीं और जहां एक नीति निर्धारण का मामला था। आर्थिक सहायता के लिए कांग्रेस पूंजीपतियों पर इस हद तक निर्भर नहीं थे कि उनका निर्णय प्रभावी होता हो, या कांग्रेस कांग्रेसियों की भारी संख्या आर्थिक मामलों में आत्मनिर्भर थी और इनके संघर्ष का सामान्य खर्च आम आदमी के सहयोग और स्वैच्छिक योगदान और सहायता शुल्क और छोटे चंदों से चलता था। और आप देखें, क्योंकि गांधी जी अंधविश्वास और कांग्रेस कांग्रेसी मंत्रियों के जबरदस्त असर के कारण कांग्रेस के स्थानीय संगठन जनता से इतना समर्थन हासिल कर सकते थे, वे अधिक पैसा खर्च किए बिना चुनाव लड़ सकते हैं। और इसका मतलब ये नहीं है कि कांग्रेस ने अपने संवैधानिक चरणों में पूंजीपतियों के सहयोग को स्वीकार स्वीकार नहीं किया, फिर भी इन धन के सहारे पूंजीपति वर्ग कांग्रेस को अपने इशारों पर नहीं चला सकता था। की है मदद, लेकिन इतनी भी नहीं कि पूरी तरह से कांग्रेस उन्हीं पर निर्भर हो जाए। गांधी जी मिल मालिकों और व्यापारियों के सहयोग का स्वागत करते थे और 1922 में उन्होंने स्वतंत्रता जल्द स्वतंत्रता जल्द से जल्द प्राप्त करने के लिए पूंजीपतियों को सहयोग करने के लिए प्रेरित किया भी किया था। परंतु साथ ही उन्हें यह भी बताया था कि पूंजीपति और व्यापारी समर्थन और सहयोग दें या ना दें, आज़ादी के लिए जन आंदोलन अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ता ही रहेगा और ये देश में इनका उनका सहयोग प्राप्त हो जाए तो लक्ष्य जल्दी प्राप्त किया जा सक, सकेगा। और इस प्रकार आप लोग कह सकते हैं कि पूंजीपति कांग्रेस का सहयोग करें या ना करें, कांग्रेस दूसरे वर्गों के सहयोग से अपना कार्य कर सकती है। परंतु बहुत से मौके पर इन्होंने पूंजीपतियों से वित्तीय सहयोग भी प्राप्त किया था। यथा डालमिया ने 1937 के चुनाव कोष में पर्याप्त योगदान दिया था। बिड़ला ने रचनात्मक कार्यों में हमेशा वित्तीय सहयोग भी दिया था। और यहाँ यह भी उल्लेखनीय है कि पूंजीपति वर्ग में ने कभी भी कांग्रेस को अपने वर्गों वर्ग की पार्टी नहीं समझा। वे कांग्रेस को जनांदोलन की रहनुमाई मानते थे।
और इनके लिए करने वाला एक संगठन मानते थे। भारतीय व्यापार मंडल के सचिव जे के मेहता ने इस बारे में कहा था कि कांग्रेस ऐसा संगठन है जिसमें किसी भी राजनीतिक आर्थिक विचारधारा वाले व्यक्ति को स्थान मिल सकता है। इसे दक्षिण या वाम किसी भी दिशा में मोड़ा जा सकता है। वामपंथियों के प्रति पूंजीपतियों की क्या चिंताएं थीं? चौथे दशक में कांग्रेस के भीतर नए सोशलिस्टों और कम्युनिस्टों के नेतृत्व में वामपंथ का प्रभाव बढ़ने लगा, जो पूंजीपति वर्ग के लिए चिंता का विषय था। क्योंकि जो वामपंथी थे, जो सोशलिस्ट थे, कम्युनिस्ट थे, ये आप देखिए कि हमारे यहाँ के जो पूंजीपति वर्ग थे वो भी उनके टारगेट पर रहते थे। और लेकिन इस विषम परिस्थिति में अनेक औपनिवेशिक देशों की तरह पूंजीपति वर्ग ने साम्राज्यवाद का हाथ नहीं थामा और बल्कि वामपंथ के प्रभाव को कम करने के लिए बहुमुखी रणनीति अपनाई। यथा उन्नीस सौ उनतीस में कुछ पूंजीपतियों ने कम्युनिस्टों के विरुद्ध भारतीय व यूरोपीय पूंजीपतियों की एक पार्टी बनाने की कोशिश की, जो अधिसंख्य पूंजीपतियों ने यह कहकर इसका विरोध किया कि साम्राज्यवाद समर्थक यूरोपीय आर्थिक हितों से साठगांठ करके पूंजीपतियों का भला नहीं हो सकता है और पूंजीपति वर्ग का भला इसी में है कि संवैधानिक तरीकों से आज़ादी के लिए संघर्ष करने वाले वालों का हाथ मजबूत करें। और इसी तरह आप देखेंगे पूंजीपतियों ने कम्युनिस्टों के दमन के पब्लिक सेफ्टी बिल का विरोध किया था। और कह रहा हूँ ना कि भारतीयों के भारत में रहना है, भारतीयों के बीच रहना है, तो उनका सपोर्ट तो करना ही होगा। आज आप देखिए कि हम लोग यहाँ हैं, कोई अमेरिका की बात करने लगे, कोई यूरोप की बात करने लगे, हमारे पड़ोसी ही हमारे आएंगे काम है, ठीक है। समय के साथ भारतीय पूंजीपतियों को ये महसूस हुआ कि बड़े पैमाने पर सामाजिक आर्थिक उथल पुथल को रोकने के लिए निरंतर सुधार कार्यक्रम लाने चाहिए। इसी उद्देश्य से उन्नीस सौ बयालीस में आर्थिक विकास समिति का गठन किया, जिसने जिसने मशहूर बॉम्बे प्लान तैयार किया था, जिसका उद्देश्य समाजवाद के उन मांगों को स्वीकार करना था जो पूंजीवाद के अस्तित्व के लिए खतरा ना हो। बॉम्बे प्लान में त्वरित आर्थिक प्रगति और न्यायपूर्ण वितरण के सवाल को काफ़ी गंभीरता से लिया था और इस बात का संकेत भी दिया गया था कि कोई राष्ट्रीय सरकार ही इन योजनाओं को वास्तविक रूप दे सकती थी। और इसमें लास्ट में आप लोग कह सकते हैं कि पूंजीपतियों ने राष्ट्रीय आंदोलन को पूंजीवादी सीमा में रोके रखने के लिए साम्राज्यवाद से कोई समझौता नहीं किया और वे साम्राज्यवाद विरोधी ही बने रहे और उनका उद्देश्य ऐसी नीति बनाना था और जिसमें समाज साम्राज्यवाद के समापन के साथ ही पूंजीवादी व्यवस्था के बने रहने का भी आश्वासन हो। इसे कांग्रेस की ताकत तथा विभिन्न वर्गों के साथ उसके संबंधों का भी पूरा एहसास था और इसने अपने हितों को आम जनता के हितों के साथ जोड़कर देखा था और उसके बारे में आवाज़ उठाई और अपनी इन्हीं विशेषताओं के कारण आज़ादी के समय तक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर बुर्जुआ दर्शन का वर्चस्व कायम रहा, जबकि आंदोलन के भीतर अनेक प्रभावशाली समाज दर्शन जैसे समाजवाद इसके खिलाफ संघर्ष कर रहे थे। और इस तरह से आपका ये भी टॉपिक कवर होता है। और आप लोग देखेंगे कि वामपंथियों के बारे में आप लोगों ने जान लिया है, भारत में जो वामपंथी आंदोलन चले। आप लोगों के कोई सवाल हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। अगली क्लास में हम लोग जो द्वितीय विश्व युद्ध रहा है उसकी जो राजनीति रही है उस पर बात करेंगे हम लोग, और उस समय भारत में क्या चल रहा था वो भी हम लोग देखेंगे। ठीक है, चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, एक से दो बार देखिए और निकल जाइएगा। ठीक है, बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा आपका। और आपके पास टाइम है तो NCERT बुक जरूर पढ़ते रहें।